Welcome to the session guys, my name is Shubham Suryavanshi और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम ELECTRICAL CIRCUITS के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए टॉपिक किसी किसी को थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है क्योंकि इसमें जो Differential Equation बनती है वो एक Linear Differential Equation होती है और Linear Differential Equation को सॉल्व करने में किसी किसी को थोड़ी डिफिकल्टी आ सकती है, ठीक है। सो पिछले यूनिट में हमने दो तीन टाइप के Differential Equations डिस्कस की थी। Exact Differential Equation थी, Reducible to Exact, फिर लीनियर थी एंड Reducible to Linear भी थी, ठीक है। सो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने Linear Differential Equation को स्किप किया हुआ था वहां पे, ठीक है, तो ऐसा मत करो, उस वाले वीडियो को जाके देख लो पिछले यूनिट का, लगे तो मैं ऊपर कहीं लिंक भी दे दूंगा, वरना प्लेलिस्ट पे सर्च करना मिल जाएगा। अगर आप Linear Differential Equation से कंफर्टेबल नहीं है तो आपको यहाँ बहुत दिक्कत हो सकती है, इसलिए प्लीज उस टॉपिक को कवर करें, उसके बाद ही यहाँ देखना शुरू करें, ठीक है। चलिए, वो अगर आता है तो फिर दिक्कत नहीं होगी ना। ELECTRICAL CIRCUITS की अगर हम बात करें तो हमें अपने सिलेबस के हिसाब से दो टाइप के सर्किट्स पढ़ने हैं, ठीक है। सर्किट के बारे में आप जानते होंगे, ऐसे एक कंप्लीट वायर कनेक्शन लगा के सर्किट बन जाता है, ठीक है। अब पहला सर्किट है मेरे पास RC circuit. RC circuit का मतलब क्या होता है कि एक वोल्टेज देने वाला एंटिटी होगा, ठीक है, वोल्टेज दे रहा होगा, सर्किट में मेरे पास एक रेजिस्टर लगा होगा और एक कैपेसिटर लगा होगा। तो RC में आर क्या है, रेजिस्टर है, और सी क्या है, कैपेसिटर है, ठीक है। दूसरा सर्किट मेरा LR circuit है, उसमें आर वापस से रेजिस्टेंस है और एल क्या है, इंडक्टर है, ठीक है। इंडक्टेंस मेजर करते हैं हम इसको, ठीक है। दो टाइप के सर्किट्स आपको पढ़ना है, दोनों ही सर्किट्स की Differential Equation बनानी बहुत ईजी है। अभी जो आर और सी सर्किट्स हैं, इनमें आर क्या होता है रेजिस्टर, सी क्या होता है कैपेसिटेंस, वो सब हम देख चुके हैं, है ना। मेजर कैसे करते हैं, आर रेजिस्टेंस को हम मेजर करते हैं ओम्स में, ठीक है, और सी होता है मेरा कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस को हम फैरेड्स में मेजर करते हैं, ठीक है। एल होता है मेरा इंडक्टेंस, और इंडक्टेंस को कैसे मेजर करते हैं हम, हेनरीज में मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये दो तीन चीजें हैं जो थोड़ा सा आपको काम में आएगी, ध्यान रखिएगा, because question में ऐसे ही मेंशन करता है वो कि इंडक्टेंस ऑफ पॉइंट टू हेनरीज, तो मुझे पता होना चाहिए इंडक्टेंस लिखा है मतलब एल आ रहा है तो आ, उसका मेजरमेंट दिया हुआ है, ठीक है ना। अगर इन सर्किट्स की बात करें तो Differential Equation बन कैसे रही है, देखिए Differential Equation बनती है वोल्टेज ड्रॉप को कैलकुलेट करके, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने एक बैटरी लगा रखी है यहाँ पे, बैटरी एक सर्टेन वोल्टेज प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, वोल्टेज प्रोवाइड कर रही है तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस कुछ वोल्टेज का ड्रॉप होगा, कैपेसिटर के अक्रॉस कुछ वोल्टेज का ड्रॉप होगा, ठीक है। तो उसी वोल्टेज ड्रॉप को ऐड करके हम एक इक्वेशन बना सकते हैं। सेम चीज LR circuit में भी है, बैटरी लगा रखी है, बैटरी जो है वो वोल्टेज देगी, तो रेजिस्टर के अलोंग कुछ वोल्टेज का ड्रॉप होगा, इंडक्टर के अलोंग कुछ वोल्टेज का ड्रॉप होगा, और उन दोनों को ऐड करके हम इक्वेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो कभी भी अगर मैं रेजिस्टर की बात करूं, रेजिस्टर के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है, ठीक है, रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप होता है V is equal to I into R के बराबर। आप लोगों ने शायद इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा V into I, V is equal to I R होता है, है ना, तो voltage is equal to current into resistance होता है। तो वही V की बात कर रहे हैं जो वोल्टेज है हमारे पास, है ना। तो यहाँ पे साइड में लिख दिया मैंने, इसे चाहे तो नोट कर लीजिएगा कि अगर मैं रेजिस्टेंस के अलोंग वोल्टेज ड्रॉप की बात करूं तो कितना ड्रॉप होता है आपका, V is equal to I into R के बराबर, ठीक है। थोड़ा सा अपना कंफर्ट के लिए I into R की जगह पे हम R into I लिखना ज्यादा पसंद करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई कैसे भी लिखो, ठीक है। वैसे ही कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होता है, है ना, कितना ड्रॉप होता है, कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप होता है exactly Q divided by C के बराबर, ठीक है। Q होता है चार्ज, C होता है मेरा कैपेसिटेंस, है ना।
वैसे इंडक्टर के अक्रॉस, इंडक्टर के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है? इंडक्टर के across L D I by D T के बराबर वोल्टेज ड्रॉप होता है, ठीक है, है ना। तो इन तीन चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा बिकॉज इक्वेशन में इन्हीं के वैल्यूज हमें पुट करनी पड़ती है, है ना। करंट मेरा सिंपली आई से डिनोट किया जाता है और कई बार करंट को हम एक और तरीके से डिनोट करते हैं जिसका नाम होता है D Q by D T, है ना। Why? Because current is nothing but the rate of flow of charge, right, है ना। तो करंट को I is equal to D Q by D T भी कहीं कहीं डिनोट किया जाता है। ये तीन चीजें हैं मेरे पास, resistor, conductor, sorry resistor, capacitor और इंडक्टेंस, ठीक है। तो इन तीनों के अक्रॉस वोल्टेज ऐसे ड्रॉप होता है। अब वोल्टेज ड्रॉप अगर हमें पता चल चुका है तो चलिए फटाफट से इक्वेशन बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बैटरी लगाई, बैटरी से करंट फ्लो होगा, चार्ज फ्लो होंगे यहाँ पे, है ना। तो आर के अबाउट कितना वोल्टेज ड्रॉप होगा? आर के अबाउट आर इंटू आई के अबाउट इतना वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा। कैपेसिटर के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है? कैपेसिटर के across total Q by C के अराउंड वोल्टेज ड्रॉप होता है। तो दोनों वोल्टेज ड्रॉप्स को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो वो क्या मिल जाएगा मुझे? एग्जैक्टली वी के बराबर मिल जाएगा। बन गई मेरी इक्वेशन। सिमिलरली अगर मुझे एलसी सर्किट में, एलआर सर्किट में इक्वेशन बनानी है तो कुछ नहीं है यार, रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज कितना ड्रॉप होगा, वही सेम होगा आर इंटू आई के बराबर, ठीक है। इंडक्टर के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है? ये होता है L D I by D T के बराबर, ठीक है, है ना। और दोनों का वोल्टेज ड्रॉप मिला के कितना हो जाएगा? ई के बराबर। देखिए कई जगहों पे यहाँ पर और यहाँ पर दोनों जगह ई लिखा जाता है, है ना। कई जगहों पे यहाँ पर वी और यहाँ पे ई लिखा जाता है। फ्रैंकली मैं बता रहा हूँ, मैंने इतने क्वेश्चंस करके देखे वीडियो बनाने के पहले भी, और मुझे इतना समझ में आया कि कुछ भी लिखो कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। हालांकि दोनों के आ, मतलब कहने वाली बात है कि वी को हम वोल्टेज बुलाते हैं, ई को हम ईएमएफ बुलाते हैं, विच इज इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है। बट अगेन इनके दोनों अलग अलग होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। कई बार तो वी की जगह भी ई लेके ही सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए, ये मेरे पास एक नॉर्मल सी इक्वेशन दिख रही है, R I is plus Q by C is equal to V. हमें क्या करना पड़ेगा, इसको एक Differential Equation में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट करेंगे? सिंपल है यार, आई के बारे में हमने जानकारी ली थी कि आई को हम चार्ज के फॉर्म में लिख सकते हैं D Q by D T, तो चलिए लिख देते हैं। So this is gonna be R into I is nothing but your dq by dt, ठीक है, plus Q by C already मेरे पास है, this is equal to V. अब आपको एक Differential Equation बनती दिख रही होगी, है ना। इस R को अगर मैं नीचे लिख लूं तो Differential Equation मुझे और बेहतर तरीके से दिख जाएगी, correct. So this is gonna be my dq by dt plus, ये R से मैं सबको डिवाइड करूंगा तो ये बनेगा मेरे पास में one upon RC into Q is equal to V divided by R. बहुत बार दिक्कत ये होती है कि लोग V के नीचे R लिखना भूल जाते हैं, ठीक है, तो प्लीज भूलेगा मत। This is gonna be your Differential Equation. कैसी Differential Equation है? ध्यान से देखो, dq by dt, ऊपर dq नीचे dt साथ में q है, तो this is linear in q. अगर कोई इससे कंपेयर नहीं कर पा रहा होगा तो मैं आपको शॉर्ट में लीनियर इन y लिख के दिखाता हूं, आपको ध्यान आएगा थोड़ा सा, है ना। तो लीनियर इन y कैसे लिखते थे हम? dy by dx plus p into y is equal to q, है ना। और आगे एक चीज और ऐड करते थे कि p should always be in terms of x, q should always be in terms of x, या फिर कभी-कभी थोड़ा सा बेनिफिट के लिए हम इसे p of x, q of x लिख लेते थे ताकि हमें याद रहे, है ना। तो ऊपर dy नीचे dx और साथ में सिंगल y होता था तो लीनियर इन y बोलते थे। इसको यहां कंपेयर करोगे तो ऊपर dq नीचे dt, साथ में सिंगल क्यू है यहाँ पर, तो हम इसे सिंपली बोल पाएंगे कि ये कौन सी है, ये एक Linear Differential Equation है। कैसी वाली लीनियर है, this is my linear in Q guys, ठीक है, है ना। तो ये समझना बहुत ही ज्यादा आसान है। ओके, देखिए मैं एकदम बेसिक से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, तो जो लोग थोड़े से प्रो हैं 1.5x में चला सकते हैं या थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं, बाकी जो उतने ज्यादा प्रो नहीं है मेरे साथ साथ चलिए, by the end of the video एकदम प्रो हो जाओगे आप, ठीक है। चलो लीनियर इन क्यू के बारे में हमने समझ लिया है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए मेथड तो हम पहले भी सीख चुके थे, ठीक है। आगे कुछ दो तीन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे, हमें याद आएगा जनरल सॉल्यूशन क्या होता था इसका, और हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। जस्ट एक रेफरेंस देने के लिए मैं आपको दिखा देता हूं कि linear in y, linear in y का जब हम जनरल सॉल्यूशन लिखने की कोशिश करते थे, ठीक है, तो क्या होता था, चलिए यही लिख देते हैं, थोड़ी जगह है, है ना। सो लीनियर इन वाई का जब हम जनरल सॉल्यूशन लिखते थे तो हम लिखते थे y से स्टार्ट होगा, y e की power integral p d x is equal to integration of q into e की पावर इंटीग्रल p dx का होल dx प्लस c, ऐसे हम लिखते थे जनरल सॉल्यूशन। इसको लिखने का और एक तरीका लोग बताते हैं, वो क्या बोलते हैं कि भाई e की पावर इंटीग्रल p dx को आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर बोल दीजिए, है ना। तो क्या करते थे क्वेश्चन में देख के बोलते थे यार integrating factor is equal to e की पावर इंटीग्रल p dx लिख देंगे हम, ठीक है, है ना। और जनरल सॉल्यूशन ऐसे लिखते थे कि y into integrating factor is equal to integration of q into integrating factor dx plus c. Same ही चीज है यार, आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर अलग से निकाल के बाद में पुट करो या फिर साथ ही साथ पुट करते चलो, जैसे आप याद करना चाहे कर सकते हैं, ठीक है। जो लोग शुरू से मेरे वीडियो देखते आ रहे हैं वो लोग इस फॉर्मेट से कंफर्टेबल हो चुके होंगे क्योंकि हमेशा हमने यही यूज किया था, है ना। तो इसी के हिसाब से अगर मुझे इसका सॉल्यूशन लिखना है, है ना, तो देखो dy by D x है, लीनियर इन वाई है, लीनियर इन वाई होती है तो वाई से शुरुआत होती है, y into E P D x, ठीक है। वैसे लीनियर इन क्यू है और इसका मुझे अगर जनरल सॉल्यूशन लिखना है, ठीक है, तो कैसे आएगा देखिएगा ध्यान से। तो क्यू से शुरुआत होगी, क्यू इंटू, है ना, ई की पावर इंटीग्रल। अब देखो पी वाई, है ना, तो ये जो बचा हुआ पार्ट है इस पूरे पार्ट को हम क्या बुलाएंगे, पी बुलाएंगे, है ना, और इस पूरे बड़े वाले पार्ट को हम क्या बुलाएंगे, क्यू बुलाएंगे, ठीक है। तो ई की पावर इंटीग्रल पी, अब क्या आएगा यहाँ पे, नीचे dt है तो इधर भी क्या आना चाहिए dt, क्योंकि नीचे dx है तो यहाँ क्या आता था dx, है ना। तो dy by dx में जब हम लिखते थे तो e की पावर p dx आता था, अब dq by dt कर रहे हैं तो e की पावर p dt आएगा, is equal to integration of q into वापस से इंटीग्रेशन ऑफ e की power integral p dt इस पूरे का dt, है ना, प्लस सी, ठीक है। आई होप आपको ये फॉर्मेट समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से हमें एक लीनियर इक्वेशन बनानी है और उसका जनरल सॉल्यूशन लेके सॉल्व करना है, ठीक है। जिस जिसने लीनियर एंड वाई और लीनियर एंड एक्स प्रैक्टिस किया होगा उसको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, जिसने नहीं किया है अभी भी वक्त है, जाके प्रैक्टिस कर लो ताकि ये समझ में आए आपको, ठीक है, है ना। चलो अब इस ब्लैक वाले सब कुछ को हटा देते हैं हम, क्योंकि ये हमारे बिल्कुल काम का नहीं है, ये सिर्फ हमने एक एग्जाम्पल की तरह यूज किया था, ठीक है। सो ओवरऑल हमारे काम का क्या क्या है देखिएगा, हमारे पास में क्वेश्चन में इस तरीके से एक इक्वेशन बन रही होगी जिसका जनरल सॉल्यूशन ये होगा, ठीक है, है ना। थोड़ा एक दो बार लिख के प्रैक्टिस कर लो, बढ़िया हो जाएगा आपके लिए, ओके। तो ये तो हमने बात कर ली किसके बारे में, हमारे RC सर्किट के बारे में।
एलआर सर्किट के बारे में भी छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ज्यादा डीप डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये वीडियो सेकंड पार्ट में जाएगा जहां हमारा पूरा डिस्कशन एलआर सर्किट के बारे में होगा, ठीक है। चलिए फिलहाल के लिए मैं इसकी Differential Equation भी आपको लिख के दिखा देता हूँ। ओके, सो Differential Equation कैसे बनती है, जैसे हमने देखा था भाई वोल्टेज ड्रॉप के हिसाब से बनती है। तो इसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना होता है, आर इंटू आई, इसके अक्रॉस क्या होता है, L D I by D T is equal to E. अब फॉर्चुनेटली यहाँ पे already D I by D T present है तो मुझे कुछ रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है। तो L D I by D T plus R into I is equal to E. बस पूरी इक्वेशन को एल से डिवाइड अगर मैं कर लूं तो इक्वेशन थोड़ी अच्छी दिखेगी मेरी। So D I by D T plus इसे मैं लिख दूंगा R upon L into I is equal to E divided by L, है ना। अब देखिए ध्यान से, ये भी मेरे पास एक लीनियर इक्वेशन बन चुकी है, ऊपर डी आई नीचे डी टी साथ में इंडिविजुअल आई, तो ये कौन सी लीनियर इन आई। अब इसका भी अगर आप लिखना चाहोगे जनरल सॉल्यूशन तो आई इंटू ई की power R by L D T is equal to Q into E की पावर पी डी टी करके लिख सकते हो, ठीक है। सो फिलहाल हमने देख लिया कि Differential Equation हम कैसे बना सकते हैं, ठीक है। इस चीज को नोट कर लीजिए अच्छे से ताकि आपको दिक्कत ना हो। अगेन जैसे मैंने कहा कम से कम छह से सात क्वेश्चन मैं RC सर्किट के यहाँ पे करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो जो लोग प्रो है आगे बढ़ सकते हैं, मेरे साथ साथ बाकी लोग चलेंगे, ठीक है। और सारा का सारा आपको फॉर्मेट याद होता जाएगा ये, ठीक है। अभी रटने की जरूरत नहीं, फिलहाल सिर्फ इसको लिख के रख लो नोटबुक में। जब आप छह सात क्वेश्चन कर लोगे ना, खुद याद हो जाएगा आपको, ठीक है। चलिए सो आगे बढ़ते हैं और जरा क्वेश्चंस को देख लेते हैं कैसे करना है, है ना। सो नॉर्मली आपके सामने जो क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से लिखा रहेगा, है ना। आ, क्या क्या इंफॉर्मेशन रहेगी देखो। A circuit consists of resistance R is equal to 8 ohms. <clears throat> Resistance तो दोनों सर्किट में होता है, तो अभी तक मुझे नहीं पता कि RC सर्किट है या RL सर्किट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। And a condenser of C is equal to 0.5 farads. अब देखो उसने कंडेंसर बोला है, मतलब मुझे कैपेसिटेंस की वैल्यू गिवन है, सी भी लिख दिया उसने, तो मुझे समझ में आ गया कि यार ये एक RC सर्किट है, ठीक है। RC सर्किट है, कांस्टेंट वोल्टेज दे दिया 80 वोल्ट का। तो पहला क्वेश्चन है, थोड़ा स्लो जाऊंगा, जैसे मैं कहता हूं हमेशा जो लोग प्रो हैं वो थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं वन पॉइंट फाइव एक्स, ठीक है। सो रेजिस्टेंस की वैल्यू मेरे पास 8 ओम्स है, ये ओम का सिंबल होता है, है ना। और कैपेसिटेंस की जो वैल्यू है दैट इज इक्वल टू 0.5 फैरेड्स, ठीक है। मैं एफ लिख देता हूं यहाँ। And connected to a voltage V is equal to 80 volts. अब RC सर्किट है तो आपको ना RC सर्किट की इक्वेशन पहले से याद होनी चाहिए, ठीक है। अगर इनकेस अभी याद नहीं हुई है तो कहीं पे भी साइड में RC सर्किट बना लेना। कैसे बनाओगे भाई, RC सर्किट में होता है एक रेजिस्टेंस और सी मतलब होता है कैपेसिटेंस, ठीक है। और साथ में क्या लगी होती है, एक बैटरी लगी होती है, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि भैया इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है, रेजिस्टेंस के अक्रॉस होता है आर इंटू आई के बराबर, बराबर, ठीक है। <clears throat> इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है, इसके अबाउट होता है क्यू बाई सी के बराबर, है ना। और दोनों का वोल्टेज ड्रॉप मिला के होता है एडिशन we के बराबर। तो ऐसे लिख के आप अपनी इक्वेशन बना सकते हैं।
अभी Differential Equation बनी नहीं है। जो आपका करंट होता है, करंट को हम किससे रिप्लेस कर सकते हैं, D Q by D T से, ठीक है। तो अगर आप इसे रिप्लेस कर देंगे तो अब आपकी एक Differential Equation रेडी होने लगेगी, ठीक है। हर क्वेश्चन में आपको इसी तरीके से अपनी Differential Equation को लिख के बनाना पड़ेगा ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, है ना। अभी तक ये अधूरा है, आर से एक बार डिवाइड कर देंगे तो थोड़ा बेटर फॉर्मेट में आपको अपनी Differential Equation दिख जाएगी, ठीक है। So D Q by D T plus R नीचे आएगा तो यहाँ पे बनेगा one upon R C into Q is equal to V divided by R. So ultimately हमने दो तीन स्टेप कर ली और अपनी Differential Equation यहाँ पे बना ली है, ठीक है ना। कई बार लोग क्या करते हैं, इसी Differential Equation को डायरेक्टली सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसे डायरेक्टली सॉल्व करना शुरू ना करें, ठीक है। सबसे पहला काम, जो कुछ इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है वो सारी इंफॉर्मेशन को पुट कर लीजिए, ठीक है। ये आप फिलहाल काम करनी है, इसे हटा देते हैं। हाँ। तो क्या क्या इंफॉर्मेशन गिवन है क्वेश्चन में देखिएगा जरा। मुझे रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन है कितनी, 8 ओम्स, सी की वैल्यू है 0.5, वी की वैल्यू है 80। तो बेस्ट रहेगा कि मैं इन सारी वैल्यूज को यहाँ पे पुट अप करता हूँ, ठीक है। चलिए जस्ट अ सेकंड मैं पुट अप करता हूँ आपके लिए। तो पुट करने के बाद हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, D Q divided by D T plus one divided by, है ना, रेजिस्टेंस की वैल्यू है 8, सी की वैल्यू कितनी, 0.5, ठीक है, into Q is equal to voltage, voltage कितना है हमारे पास 80 वोल्ट का, ठीक है, है ना, and this is gonna be 80 divided by, नीचे क्या है रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस कितना है आपके पास 8 का है, ठीक है, है ना। वैल्यूज हमने पुट अप कर दी है। अब देखिए इक्वेशन कितनी सिंपल होती जाएगी, D Q by D T plus one divided by, है ना, एट इंटू पॉइंट फाइव होता है मेरे पास four into Q is equal to what is eighty divided by eight, just ten, है ना। वन बाय फोर को आप जीरो पॉइंट टू फाइव लिख सकते हैं, तो अल्टीमेटली इक्वेशन बनेगी D Q by D T plus zero point two five times of Q is equal to ten. Now मैं एक चीज बता दूँ, आई रियली डोंट नो कि इस टाइप के बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आपको कॉलेज में करवाए होंगे या नहीं करवाए होंगे, ठीक है, बट सीखने का तरीका यही है, अगर आप इन बेसिक क्वेश्चंस को स्किप कर दोगे तो आपको बाद में बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है, है ना। बाकी जितने क्वेश्चंस आपने अभी तक देखे हैं, ठीक है, वो सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ कवर करने वाला हूँ, चाहे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हो या कॉलेज में कराए हुए क्वेश्चंस हो या फिर आपके असाइनमेंट में कराए हुए क्वेश्चंस हो, ठीक है। बस इतना कहना है कि मेरे साथ साथ चलो ताकि आप थोड़ा सा सही से इसे सीख पाओ। ओके, चलिए नाउ देखिए, अब ये Differential Equation मेरी कन्वर्ट हो चुकी है। अब मुझे सिंपली क्या लिखना है, इस Differential Equation का जनरल सॉल्यूशन लिखना है। कैसे लिखेंगे भाई, Differential Equation को देख के समझ में आ रहा है कि ये कोई Linear Differential Equation है। कौन सी Linear Differential Equation है, हम इसे सिंपली नाम दे सकते हैं, this is my linear in Q, ठीक है। अब लीनियर इन क्यू है तो इसका जनरल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, चलिए यहाँ साइड में लिखते हैं। So the general solution of the differential equation will be given by Q into e की power integral Q into E की पावर इंटीग्रल पी, यहाँ पे क्या बनेगा dt, है ना, is equal to whole integration of Q into E की power integral P D T whole D T plus C. Some constant रहते हैं सी। देखो आप सी लेना चाहो सी ले लो, मेरे हिसाब से आप कांस्टेंट को ए लेके चलेंगे तो बढ़िया रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ कैपेसिटेंस सी सी ऑलरेडी खेल रहे हैं, तो ए की आदत डालोगे तो थोड़ा सा ठीक रहेगा ना। ये जनरल सॉल्यूशन लिखने में अगर आपको दिक्कत आ रही है इन केस, ठीक है, नहीं आ रही है तो थोड़ा सा फॉरवर्ड कर लो, आ रही है तो देखो कैसे लिखा हुआ है मैंने, कुछ नहीं था, बहुत सिंपल तरीके से लिखा है ये। कैसे लिखना था, अगर मैं आपके इस वाले की बात करता हूँ, dy by D x की बात करता हूँ, ठीक है, dy by D x plus p into y is equal to q, तो इसका जनरल सॉल्यूशन कैसे निकलता था, कुछ नहीं करना था। सबसे पहले हम क्या करते थे, e की power integral p d x की वैल्यू निकालते थे, ठीक है। E की power integral p d x की जैसी वैल्यू आ जाती थी तो उस वैल्यू को उठा के हम अपने जनरल सॉल्यूशन में रखते थे कि y इंटू ई की power integral p d x is equal to q, sorry full integration of q into e की power integral p d x, इसका whole d x plus some constant c या ए बोल सकते हो, ठीक है। तो इसी इक्वेशन को जब यहाँ कंपेयर करेंगे तो dy by D x क्या है मेरे पास, d q by d t. तो जहां जहां y है वहां वहां q आ जाएगा, जहां जहां x है वहां वहां t आ जाएगा, आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। अब लीनियर इन y का सॉल्यूशन y से शुरू होता तो लीनियर इन q का सॉल्यूशन q से शुरू होगा, q इंटू ई की पावर इंटीग्रल p। यहाँ पे क्या आएगा, dx नहीं आएगा dt आएगा, क्योंकि dx यहाँ के साथ होता था, इधर नीचे dt है तो dt के साथ चलेगा, है ना। सो अगेन मैं कह रहा हूँ लीनियर इन y अगर आपको अच्छे से आती है तो बहुत अच्छा है आपके लिए, नहीं आती है स्टिल आप जाके पिछले वाले यूनिट में उसका वीडियो देखें तभी आप इसे आगे बढ़ें तो आपको फायदा है, ठीक है। अच्छा, कई जगह पे ऐसा भी कराते हैं कि भाई इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू निकाल लीजिए, वो इंटीग्रेटिंग फैक्टर यही तो होता है, तो q into integrating factor is equal to integration of this this this, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा ये जो कैपिटल P है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 0.25 के बराबर, और ये जो कैपिटल Q है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 10 के बराबर, ओके, है ना। यही फॉर्मेट है, लीनियर इन y अगर नहीं है अच्छे से तो दिक्कत होगी, अदरवाइज आपको दिक्कत नहीं होगी गाइस, ठीक है। चलिए ओके, एक सेकेंड। सो सॉल्यूशन का फॉर्मेट मैंने यहाँ पे लिख दिया है, है ना। सबसे पहले हमें किस चीज की जरूरत है, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले जरूरत है e की पावर इंटीग्रल पी डी टी की वैल्यू निकालने के लिए, ठीक है। तो इससे पहले निकाल लेते हैं, तो e की पावर इंटीग्रल पी डी टी की वैल्यू कितनी होने वाली है, है ना। This is gonna be e to the power integration of p कितना है मेरे पास 0.25, ठीक है, 0.25 dt, ठीक है। तो इसे हम क्या बोल सकते हैं, e to the power 0.25 into t। अब इस वैल्यू को जब हम यहाँ रखेंगे तो हमारा आंसर जो है वो अच्छे से निकल जाएगा। जिस तरह से कि मैं इसको ठीक से अरेंज कर देता हूँ थोड़ा आपके लिए।
ओके, तो यहाँ नोट करके दिखा दिया मैंने कि लीनियर इन क्यू का जनरल सॉल्यूशन बनेगा ये, और इस जनरल सॉल्यूशन को निकालने के लिए पहले हमें ई की पावर इंटीग्रल पीडीटी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी जो हम निकाल चुके हैं, ठीक है। नाउ जैसे ही हमारी वैल्यू आ जाएगी उसको उठा के हम अपने क्वेश्चन में रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाते हैं, है ना। So this is my general solution, इसे पुट अप करना है हमें। Q into ई की पावर इंटीग्रल पीडीटी क्या है मेरा 0.25 टाइम्स ऑफ टी आया है, ठीक है, is equal to whole integration of Q को भी सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ठीक है। Now as per the question Q की वैल्यू क्या है मेरे पास, P था 0.25, Q था मेरे पास 10, ठीक है। This is gonna be 10 into E की पावर इंटीग्रल PDT वापस से बनेगा 0.25 टाइम्स ऑफ टी, है ना, प्लस सम कांस्टेंट मिलेगा A। ओके, सॉल्व करते हैं चलिए इसको। Q into ई की पावर, ये तो ऑलरेडी सॉल्व है, यहाँ पर कुछ करना नहीं है, 0.25 t is equal to, हाँ इसका इंटीग्रेशन करना था, 10 जो है कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा सिर्फ इसका इंटीग्रेशन। ई की पावर समथिंग का इंटीग्रेशन क्या होता है 0.25 टाइम्स ऑफ टी, और हमें इसके क्या करना पड़ेगा 0.25 टी के डिफरेंशिएशन से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। आई होप ये फॉर्मेट आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। जब भी हम क्या करते हैं किसी कंपोजिट फंक्शन का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करते हैं, है ना, याद आ रहा है ये, जैसे साइन ऑफ टू टी का अगर मुझे इंटीग्रेशन करना है तो साइन का इंटीग्रेशन क्या बनेगा, माइनस कॉस टू टी बनेगा, ठीक है, है ना। और माइनस कॉस टू टी करने के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, टू टी के डिफरेंशिएशन से डिवाइड भी करना पड़ता है, ठीक है। तो वैसे ई की पावर समथिंग का इंटीग्रेशन क्या बनेगा, ई की पावर समथिंग तो बनेगा, और ये अगेन कुछ है तो इसके डिफरेंशिएशन से डिवाइड होगा, ठीक है। बेसिक फॉर्मूला है, पहले से सीखते हैं हम इसको। ना अगले स्टेप में क्या करेंगे, this is gonna be q into e की power 0.25 t is equal to, ठीक है, 1.25 है, इसको वन अपॉन फोर लिख सकते हैं, तो ये टेन इंटू फोर क्या बन जाएगा मेरा 40, 40 इंटू ई की power 0.25 times of t plus some constant a, ठीक है। तो यहाँ तक आपका काफी कुछ सॉल्यूशन बन चुका है। ओके, सवाल में मुझसे पूछ क्या रहा था, सवाल में पूछ रहा था कि find the charge in the circuit at any time t, मतलब क्यू और टी, चार्ज मतलब क्यू होता है, क्यू और टी में रिलेशन बताना था। क्यू और टी में रिलेशन काफी हद तक आ चुका है, लेकिन जो कांस्टेंट है इस कांस्टेंट को भी रिमूव करना जरूरी है, ठीक है। कैसे करेंगे, यहाँ के बाद की स्टेप्स काफी कॉमन होती है। क्या करते हैं, सबसे पहले इस पूरी इक्वेशन को आप क्या करें, ई की पावर 0.25 टी से डिवाइड कर दो, ये हर बार यूज होगा, ध्यान रखिएगा। तो इस पूरे इक्वेशन को अगर e की पावर 0.25 टी से डिवाइड करें तो यहाँ पे सिर्फ क्या बचेगा, q बचेगा, है ना, इज इक्वल टू यहाँ पर भी सिर्फ बचेगा 40 प्लस ये बचेगा a डिवाइडेड बाय e की पावर 0.25 टी। और हम इसे कभी भी डिवीजन में लिखेंगे, इसको ऊपर ही लिखेंगे, तो ये लिख पाएंगे हम a इंटू ई की power minus zero point two five times of t, ठीक है। हर क्वेश्चन में हमें ये स्टेप करना है, ठीक है। जब भी e की पावर समथिंग बचता है तो उसको डिवाइड करके लिखना है। ओके, चलो अब इस q को दूर ना रहने दो, थोड़ा सा पास में लेके आ जाओ, ठीक है। So q is equal to this thing मुझे मिल रहा है, है ना। अभी भी हमारा काम खत्म नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि अभी तो मैंने सिर्फ q और t के बीच में रिलेशन बनाया है, लेकिन ये रिलेशन में मेरे पास कौन है, मेरे पास a है, ठीक है। A एक कांस्टेंट होता है, मुझे इस a को खत्म करना जरूरी है। तो इस a को कैसे खत्म करेंगे, देखिएगा।
मुझे ए को खत्म करने के लिए क्वेश्चन का ही यूज करना है। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि if initially at t is equal to zero there is no charge in the circuit, मतलब t is equal to zero पे चार्ज की वैल्यू कितनी होगी, zero, no charge in the circuit, ठीक है। तो आप इस इंफॉर्मेशन को यहाँ साइड में ऐसे यूज कर सकते हैं। जस्ट अ सेकेंड, आप बोलोगे कि at, at my t is equal to zero the charge in the circuit Q is equal to zero, ठीक है। तो अगर मैं इसको उठा के पुट कर दूं अपनी इक्वेशन में तो Q is equal to zero है ना, forty plus A into E की power minus zero point five into T, ये बन जाएगा जीरो, है ना। कुछ नहीं किया, t is equal to zero put किया है और q is equal to भी जीरो पुट किया हुआ है। तो मुझे a की वैल्यू कितनी मिल रही है, माइनस फोर्टी के बराबर, ठीक है। E की पावर जीरो वन बनेगा तो a is equal to कितना हो गया, माइनस फोर्टी। अब a की वैल्यू निकल चुकी है, इसको उठा के अपनी इक्वेशन में डाल देंगे तो क्वेश्चन अपना सॉल्व हो जाएगा। सो फाइनली हम बोल सकते हैं कि हमारा Q is equal to forty, ठीक है, प्लस a की वैल्यू कितनी है मेरे पास, माइनस फोर्टी आई है, e की power minus zero point two five times of t, है ना। और इसको बेटर तरीके से कुछ लोग लिखते हैं फोर्टी को कॉमन लेके, फोर्टी को कॉमन ले लोगे तो क्या बचेगा यहाँ पे वन माइनस ई की पावर में minus zero point two five times of t, ठीक है। सो आपके ऊपर है, आप चाहो तो अपने क्वेश्चन को इस पॉइंट पर आके भी छोड़ सकते हो, यहाँ नहीं छोड़ सकते, कांस्टेंट के साथ नहीं छोड़ना है, कांस्टेंट की वैल्यू निकाल के छोड़ना है, ठीक है। तो फाइनली ये वाला भी आंसर ठीक है आपका, या आप फोर्टी कॉमन लेके ये भी बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो क्वेश्चन थोड़ा सा स्लोली हमने सॉल्व किया, स्टेप बाय स्टेप किया, पूरी तरह से समझ में आ गया हो तो आगे बढ़ सकते हैं। एक शॉर्ट में आप इसका रिविजन अगर देखना चाहें कि कैसे हुआ था तो मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन आपके सामने जो आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा, है ना। क्या करना होगा क्वेश्चन में, क्वेश्चन में आपको गिवन होगी रेजिस्टेंस की वैल्यू, कैपेसिटेंस की वैल्यू, वोल्टेज की वैल्यू। तो रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस को आप देख के बोलोगे भैया RC सर्किट है। RC सर्किट में वोल्टेज ड्रॉप रेजिस्टेंस के अलोंग कितना होता है, आर आई, कैपेसिटेंस के अलोंग क्या होता है, क्यू बाई सी। इसको मिला के बनता है टोटल वोल्टेज। इसके हिसाब से बनेगी Differential Equation, ठीक है। Differential Equation एक बार बन गई तो उसको सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व करने के पहले जो वैल्यू है उसे पुट कर लीजिए। पुट करने से फायदा क्या होता है, आर सी वी आर ये सब कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा हमेशा आर सी वी आर ये सब कांस्टेंट है। पुट अप करने से बहुत अच्छे नेचुरल फॉर्म में आ जाते हैं। अब ये एक लीनियर इन क्यू है, लीनियर इन क्यू का जनरल सॉल्यूशन क्या होता है, क्यू इंटू ई की power integral P D T this this this. मतलब मुझे सॉल्व करने के लिए चाहिए ई की पावर पी डी टी की वैल्यू जो मैं यहाँ से निकाल चुका हूँ। इस वैल्यू को उठा के जब आप रखोगे क्वेश्चन में, ठीक है, तो आपका क्वेश्चन धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रैंकली यहाँ से आगे तो लीनियर ही सॉल्व करने जैसा है, तो जिसको लीनियर सॉल्व करने आती है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जिसको नहीं आती है वो प्लीज <laughs> जाके मेरे वीडियो को चेकआउट करो, है ना। ओके, <clears throat> सो हमने क्वेश्चन नंबर वन देखा, स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व किया, खत्म किया, ठीक है। ऐसे ही मैं दो तीन क्वेश्चन और प्रैक्टिस कराऊँगा, ये सब इस पर्टिकुलर वीडियो में। ओके, आ, थोड़ा आगे जाके कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी हैं, तो अगर आप डायरेक्टली देखना चाहते हो तो उन्हें देख सकते हो, जो स्पेशली पिछले वाले एग्जाम्स में पूछे गए हैं वो सब आगे डिस्कस्ड है। ओके ना, if you look at this particular question, मेरा एक रिकमेंडेशन रहेगा, आप इस वीडियो, इस क्वेश्चन को खुद से एक बार ट्राई करें सॉल्व करने का। अगर इनकेस नहीं बनता है, ठीक है, तो फिर आप सॉल्यूशन देखने की कोशिश करें, ठीक है ना। क्वेश्चन में मुझे क्या क्या गिवन रहता है, हाँ शुरुआत करते हैं इसकी। ओके, जस्ट अ सेकंड, So a circuit consist of resistance R is equal to 5 ohms. ठीक है भाई साहब, शुरुआत हो रखी है हमारी, रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन है 5 ओम के बराबर, ठीक है। एंड अ कंडेंसर मतलब C की वैल्यू गिवन है मुझे कितनी, 0.4 फैरेड्स के बराबर, ठीक है। Connected to a voltage V is equal to 30 volts, ठीक है। तो <clears throat> मेरे पास R, C और V है, मतलब ये एक RC सर्किट है, ठीक है। Initial at t is equal to 0 पे there is no charge in the circuit, constant निकालने के काम आएगा। Find the charge in the circuit at any time t. तो चार्ज और टी मतलब क्यू और टी के बीच में रिलेशन बनाना है। तो अगर RC सर्किट की इक्वेशन याद है, ठीक है, इन केस नहीं है तो यार सिंपल सी बात है, रेजिस्टेंस होता है, एक कैपेसिटर होता है, ठीक है, और ये दोनों मिलके कनेक्टेड होते हैं एक बैटरी से। तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होगा, आर आई के बराबर। कैपेसिटेंस के अक्रॉस कितना वोल्टेज ड्रॉप होता है, क्यू बाई सी के बराबर। दोनों वोल्टेज ड्रॉप को अगर मैं एड अप कर दूँ, है ना, तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज ड्रॉप प्लस कैपेसिटेंस का वोल्टेज ड्रॉप, है ना, this will be equal to total voltage drop, right. Okay, next मुझे सिंपली क्या करना है, आई जो है उसे मैं D Q by D T से रिप्लेस कर सकता हूँ। इससे फायदा क्या होता है कि जो इक्वेशन बनती है वो थोड़ी सी बेटर बन जाती है, ठीक है, है ना। So plus Q divided by C is equal to V, या टेक्निकली Differential Equation बन जाती है, है ना। Now this is gonna be my dq by dt plus R को पूरी इक्वेशन को आर से डिवाइड करेंगे, यहाँ बनेगा one upon R C into Q. देखिए बार बार मैं इसलिए भी लिख के दिखा रहा हूँ बिकॉज रटने से अच्छा है कि आप मेरे साथ साथ हर एक क्वेश्चन में लिख लिख के प्रैक्टिस कर लें, जिससे ये आपका स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। चलिए, सो Differential Equation हमारे पास में रेडी है। अब सिंपली मुझे इस Differential Equation में वैल्यूज को पुट अप करना है और अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए, ये जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है इसे हम इरेज कर देते हैं, फिलहाल कोई काम का नहीं है हमारे। हाँ, रेजिस्टेंस और सी की वैल्यू पुट अप करते हैं यहाँ। So this is gonna be my dq by dt plus 1 upon resistance है मेरे पास 5 का, सी है 4 का, तो 5 4 ज़ा 20, this is gonna be 1 upon 2, है ना, ज्यादा बड़ा बनाने की जरूरत नहीं है। This is gonna be 1 upon R into C is 5 4 ज़ा 20, which is 2 into Q is equal to voltage 30 का है, रेजिस्टेंस 5 का है, तो 30 बाई 5 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 6, ठीक है। इसे और थोड़ा बेटर तरीके से लिखना चाहो तो dq by dt plus 1 upon 2 को आप लिखोगे 0.5 times of Q is equal to कितना, 6, ठीक है। ना आप सिंपली बोल सकते हो कि ये एक Differential Equation है। कैसी Differential Equation है, this is a linear Differential Equation and is a linear in Q, ठीक है। और इसमें जो हमारा P है उसकी वैल्यू हो जाएगी 0.5 और हमारा कैपिटल Q इसकी वैल्यू हो जाएगी 6, करेक्ट। लीनियर इन Y में जैसा करते थे वैसे सेम लीनियर इन X में करना है। तो इसका अगर मैं जनरल सॉल्यूशन लिखने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, है ना, यहाँ पे हम आपके लिए लिख देते हैं the general solution of this equation. क्या बनेगा जनरल सॉल्यूशन, देखो Q का है सो स्टार्ट Q से होगा, Q इंटू E की पावर इंटीग्रल P, है ना, और साथ में क्या बनेगा मेरे पास dt is equal to whole integration of Q into E की पावर इंटीग्रल P dt, है ना।
और प्लस एक constant add up, sorry dt तो लगा दें पहले, यहाँ dt प्लस एक कांस्टेंट हमें एड अप करना पड़ेगा, है ना। और हम अभी इसे क्या कोशिश कर रहे हैं, कांस्टेंट को c की जगह a लें, क्योंकि c तो कैपेसिटर को हम डिनोट कर रहे हैं ना c से, राइट। इससे अच्छा a लेके सॉल्व करें तो बढ़िया रहेगा। अगेन जैसे मैंने कहा है लीनियर एंड वाई में कंफर्टेबल नहीं हो तो ये समझ में नहीं आ रहा होगा, उधर जाके वहाँ प्रैक्टिस करो लीनियर एंड वाई की, ठीक है, पिछले यूनिट का पार्ट था ना। अगली स्टेप में सिंपली क्या करना चाहिए मुझे, किसी तरह थोड़ी मेहनत करके अगर मैं इसकी वैल्यू निकाल लूं तो क्वेश्चन मेरे लिए आसान हो जाएगा। चलिए निकाल लेते हैं। E की power integral P D T की वैल्यू चाहिए मुझे, है ना। This is given by E की पावर इंटीग्रल P क्या है एज पर द क्वेश्चन मेरा 0.5, ठीक है, and dt, okay. So this is gonna be equal to E की power 0.5 times of t, okay. So E की पावर इंटीग्रल पी डी टी आ चुका है। अब इस वैल्यू को उठा के अपने क्वेश्चन में पुट अप करेंगे, आंसर निकल जाएगा। चलिए पुट कर देते हैं आपके लिए। So this is our equation, जो सॉल्यूशन बन रहा था, पुट करना शुरू करते हैं इसमें q into E की पावर इंटीग्रल पी डी टी की वैल्यू आई थी ई की power 0.5 t, okay. So this is gonna be 0.5 t is equal to whole integration as per the question. हमारा जो q है वो क्या है, है ना, इक्वेशन को देखो, कंपेयर करोगे तो मेरा जो q है वो 6 के बराबर है ना, ये पूरा p बनता है, ये पूरा q बनता है, okay. So this is 6 into वापस से e की power integral 0.5 times of t, इस पूरे का dt plus constant a, okay. Further solve करते हैं, q into e की power 0.5 t is equal to 6 constant बाहर आ जाएगा, है ना। ओके, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ एक गलती हो गई है, इंटीग्रेशन तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं ना यहाँ पे। सो ई की पावर इंटीग्रल पी डी टी की वैल्यू है ई की पावर 0.5 टी, तो इंटीग्रेशन थोड़ी करना है वापस से। नाउ 6 इस पूरे का अब ये बनेगा, ठीक है, तो 6 इंटू ई की पावर 0.5 टी और अब डिवीजन होगा इसके डिफरेंशिएशन का, ठीक है। So this is 0.5 plus constant a. So this is gonna be q into e की power 0.5 t is actually equal to 1 upon 2 बनेगा। So this is gonna be 12 e की power 0.5 t plus constant a, है ना। इसको थोड़ा और बेटर लिखने के लिए मैंने क्या सिखाया था, हर बार यहाँ पहुँचने के बाद एक स्टेप करनी है आपको, इस पूरे को 0.5 टी से डिवाइड करना है, ओके। तो इससे फायदा क्या होता है देखिएगा, ये डिवाइड होगा तो सिर्फ क्यू बचेगा, ये अगर डिवाइड होगा तो सिर्फ 12 बचेगा, और यहाँ पर a डिवाइडेड बाय ई की पावर 0.5 टी आएगा, जैसे हम नीचे लिखने की जगह पे ऊपर ही लिखते हैं, which is gonna be a, है ना, इंटू ई की पावर माइनस 0.5 टी, ठीक है। ऐसे लिखने से क्या होता है कि इक्वेशन थोड़ी ज्यादा बेटर और बैलेंस तरीके से दिख रही होती है हमें, ठीक है। So this is gonna be my final equation. इस इक्वेशन में क्या मिल रहा है मुझे, चार्ज और टाइम के बीच में एक रिलेशन मिल रहा है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पर खत्म नहीं करना है हमें, क्या करना चाहिए, सिंपली आपको अभी ए की वैल्यू निकाल के देनी है इसको। कैसे निकालेंगे ए की वैल्यू, चलिए पीछे देखते हैं। मुझे गिवन था कि इनिशियली जब t is equal to zero था उस समय there was no charge in the circuit, तो हम इसको यूज कर सकते हैं। तो मुझे गिवन है at t is equal to zero the charge in the circuit q is equal to zero. Put up करते हैं तो q is equal to zero put करेंगे twelve plus a into e की पावर में something into zero is some zero only, e की पावर जीरो वन बन जाएगा। देयरफॉर ए की वैल्यू कितनी मिलेगी आपको, माइनस ट्वेल्व। उठा के वापस डाल दो अपने क्वेश्चन में, तो फाइनली आपको मिलेगा Q is equal to twelve plus A की वैल्यू है माइनस ट्वेल्व, ई की power minus zero point five t. Now यहाँ तक क्वेश्चन छोड़ दोगे तो भी चलेगा, या फिर एक स्टेप में जाके ट्वेल्व कॉमन लिख के आप वन माइनस ई की power minus zero point five t, ये स्टेप भी करके क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं, ठीक है। So this is the relation between charge and time, या Q is depending on time like this. यही पूछा था, find the charge in the circuit at any time t. So at any time t, charge in the circuit will be Q. Question को थोड़ा बेटर बनाने के लिए वो ये भी कर सकते हैं कि find the charge in the circuit at t is equal to five. तो ऐसे में क्या करना है, देखो charge in circuit at any time t तो आप निकाल चुके हो, अगर t is equal to five पे चाहिए तो इसी यहाँ तक सेम सॉल्व करने के बाद t की वैल्यू फाइव पुट कर देंगे, सॉल्व कर देंगे, क्वेश्चन आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। इस टाइप का एक क्वेश्चन भी मैंने कवर किया जहाँ पे टाइम या चार्ज की वैल्यू गिवन होती है, देखेंगे उसको। सो, दो क्वेश्चन हमने स्टेप बाय स्टेप करके देखे, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन एग्जैक्टली सिमिलर है एक दूसरे के, ठीक है। आई होप आपको फॉर्मेट समझ में आ चुका होगा। कुछ नहीं करना है, Linear Differential Equation बनाना है, वैल्यूज पुट अप करना, उसको सॉल्व करना है। सॉल्व बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते आए हम लोग, ठीक है, तो अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ये सिमिलर है, थोड़े बहुत चेंजेस आएँगे तो हम उसको अकोमोडेट करते जाएँगे। जो लोग थोड़े प्रो हो चुके हैं आप इस वीडियो को वन पॉइंट फाइव एक्स में चला लीजिए, है ना। मैं भी थोड़ा सा स्पीड अप करने की कोशिश करूँगा बिकॉज बेसिक सारे डिस्कस हो चुके हैं। चलिए, an EMF of 200 e to the power minus five t volt, ठीक है। देखिए ईएमएफ मतलब वोल्टेज की ही बात हो रही होती है, है ना, तो आप इसे सीधे वोल्टेज ही लिख सकते हैं या EMF E is equal to जो आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। 200 e to the power minus five t, ये वैल्यू के बराबर, ठीक है। Is applied to a series circuit consisting of 20 ohm resistor. तो रेजिस्टेंस की वैल्यू मुझे कितनी गिवन है, 20 ohms, okay, and 0.01 farad capacitor, C is equal to 0.01 F, ठीक है। Find the charge and current at any time, uh, at any time assuming that there is no initial charge on the capacitor, ठीक है। तो चार्ज भी निकालना है और करंट भी निकालना है, दोनों चीजें निकाल के बतानी है मुझे, ठीक है। मतलब Q भी निकालना है मुझे और I करंट भी निकालना है, ठीक है। तो पहले चार्ज क्यू निकालते हैं, चार्ज क्यू निकालने के बाद करंट भी निकाल के दिखा देंगे आपको। करंट निकालना बहुत ईजी होता है, सिर्फ डिफरेंशिएट करना है, ठीक है। चलिए स्टेप फॉलो करते हैं। पहले चार्ज और टाइम के रिलेशन तो बनाए, तभी तो चार्ज निकलेगा, राइट। सो मेरे पास रेजिस्टेंस और कैपेसिटर मतलब RC सर्किट है। अब RC सर्किट में आप जान चुके होंगे कि पहला वोल्टेज ड्रॉप होता है रेजिस्टर के अलोंग, कितना, आर इंटू आई प्लस दूसरा कैपेसिटर के अलोंग होता है which is Q by C and this is equal to voltage, voltage drop V, है ना। नाउ आई को हमें D Q by D T से रिप्लेस कर देना है, क्यों? क्योंकि हमें बनानी थी Differential Equation. अब आई ही था जो रिप्लेस हो सकता था तो कर दिया।
थोड़ा सा इसको और ठीक से दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, इस पूरे को आर से डिवाइड कर देंगे। तो d Q by d t plus one upon R C into Q, ठीक है। This is equal to V divided by R. Now this is our required differential equation जो हमने यहाँ बना ली है, ठीक है। अब क्या करें, अब जो जो क्वेश्चन में वैल्यूज दिए उन्हें पुट अप कर लो ताकि Differential Equation थोड़ी सी अच्छी दिखने लगे हमें, साफ सुथरी सी, राइट। पुट अप करते हैं। So on putting the values I will be getting d Q, sorry थोड़ा ज्यादा हो गया ये, d Q by d t plus one upon R into C, twenty into C, ये तो हो जाएगा जीरो पॉइंट टू, ठीक है, into Q is equal to V by R. V कितना है मेरे पास, two hundred e to the power minus five t, है ना। इसको डिवाइड करेंगे हम आर से, आर कितना है हमारे पास में ट्वेंटी, ठीक है। चलिए सो अगले स्टेप में थोड़ा बेटर तरीके से लिखते हैं इसको। D Q by D T plus one upon point two क्या हो गया, ten by two which is five, five times of Q is equal to, ये बचेगा ऊपर टेन ई की पावर में माइनस फाइव टी, है ना। तो अब बन चुकी है ये एक Differential Equation. कैसी Differential Equation है ये, एक Linear Differential Equation है। किसका लीनियर है भाई, ऊपर डी क्यू नीचे डी टी साथ में इंडिविजुअल क्यू, तो हम बोलेंगे भाई साहब ये बन चुकी है मेरी लीनियर इन क्यू, ठीक है। अब लीनियर इन क्यू का जनरल सॉल्यूशन लिखना है, उसके पहले आप देख लो ये मेरा पूरा पूरा वैल्यू पी के बराबर होगा, ठीक है, एंड ये पूरा पूरा वैल्यू मेरा क्यू के बराबर होगा, ठीक है। और पी और क्यू के बाद अगर हम जनरल सॉल्यूशन लिखने जाएँगे, है ना, तो जनरल सॉल्यूशन क्या बनेगा, यहाँ लिख के बता देते हैं आपका general solution. Okay, so general solution will be, just a second, hmm, linear in Q है तो क्यू से शुरुआत होगी, पी की पावर इंटीग्रल, नीचे टी है तो पी डी टी बनेगा यहाँ पे, is equal to whole integration of capital Q into E की power integral P D T, ठीक है, इस पूरे का डी टी प्लस सम कांस्टेंट आना चाहिए, हम कांस्टेंट ए यूज कर रहे हैं। मतलब जनरल सॉल्यूशन लिखने के लिए मुझे ई की पावर पी डी टी की वैल्यू रिक्वायर्ड होगी। चलिए उसे निकाल देते हैं आपके लिए। तो ई की पावर पी डी टी की value as per the question क्या होनी चाहिए, इज इक्वल टू ई की पावर इंटीग्रल पी है मेरे पास फाइव, तो five D T, five D T ultimately क्या बनाएगा, फाइव टी बनाएगा। तो इसकी वैल्यू निकल चुकी है, उठा के जनरल सॉल्यूशन में डालोगे तो सॉल्यूशन बन जाएगा। चलिए सॉल्यूशन बनाते हैं इसका। ओके, सो ये था मेरा जनरल सॉल्यूशन, यहाँ पे पुट अप करना है। ई की पावर पी डी टी कितना आया, ई की पावर फाइव टी के बराबर। सो क्यू इंटू ई की power five t is equal to whole integration of Q क्या था मेरे पास में, क्यू था मेरा टेन ई की पावर माइनस फाइव टी, है ना। So this is ten into E की पावर माइनस फाइव टी, वापस से क्या आएगा, ई की power integral P D T which is five t only, है ना, इस पूरे का डी टी प्लस ए, ठीक है। अब देखो देखने में लग रहा था हमें दिक्कत होगी, बट फ्रैंकली ये तो इजी हो गया। क्यू ई की power five t is equal to minus plus कटेगा, ठीक है, टेन मेरा बाहर बचेगा और इंटीग्रेशन में क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ अंदर d t, okay, plus some constant a. ये तो बहुत ईजी हो गया। सो क्यू इंटू ई की power five t is equal to ten integral d t मतलब t only plus a, okay. ना क्या करना चाहिए मुझे, सिंपली इस पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर लेना चाहिए की पावर फाइव टी से, थोड़ा बच जाएगा, या नहीं भी करोगे तो टेंशन नहीं है। अभी मुझे क्या चाहिए था, रिलेशन चाहिए था क्यू और टी, है ना, चार्ज निकालना था मुझे, चार्ज और टाइम में रिलेशन चाहिए था। एंड उसने क्या बोला, there is no initial charge on the capacitor, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि हम सिंपली यहाँ पे बोल सकते हैं कि initially at t is equal to zero the value of charge was equal to zero. अगर उठा के मैं पुटअप कर दूं तो Q is equal to zero, यहाँ पे टी टेन इंटू टी मतलब ये भी जीरो प्लस ए हो जाएगा। तो अल्टीमेटली ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास में, जीरो के बराबर। उठा के डाल देंगे तो फाइनल इक्वेशन जो मिलेगी मुझे क्या मिलेगी, दिस विल बी, यहाँ लिख देते हैं क्यू ई की power five t is equal to ten times of t, और ये ए हो चुका है जीरो। सो चार्ज और टाइम में ये रिलेशन आ रहा है, है ना। इस पूरे को अगर ई की पावर फाइव टी से मैं डिवाइड कर दूं अभी तो ये बनेगा टेन टी इंटू ई की पावर माइनस फाइव टी, ठीक है। आप ऊपर वाला भी छोड़ सकते हैं, नीचे वाला भी लाके छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, है ना। So this is the value of charge in terms of my time t. एक पार्ट हो गया क्वेश्चन का, दो पार्ट थे क्वेश्चन में। पहला पार्ट क्या था, फाइंड द चार्ज, एंड दूसरा क्या था, करंट। चार्ज और करंट दोनों निकालना था, राइट। चलिए चार्ज आ चुका है। चार्ज आने के बाद ना करंट कैसे निकालते हैं, देखो करंट निकालने का ना बड़ा सिंपल सा तरीका होता है। ओके, आप सिंपली क्या करेंगे, इस चार्ज को डिफरेंशिएट करेंगे, है ना। हमने स्टार्टिंग में सीखा था current I is simply given by d Q divided by d t, है ना। तो विद रिस्पेक्ट टू टी अगर मैं डिफरेंशिएट कर दूं तो मेरा करंट निकल जाएगा। चलिए डिफरेंशिएट करते हैं। So d by d t करेंगे इस पूरे इक्वेशन का, तो ये बनेगा d Q by d t is equal to d by d t of इस पूरा equation which is ten t e की पावर माइनस फाइव टी, है ना। So d Q by d t को हम सिंपली करंट लिख सकते हैं, है ना। और इसका डिफरेंशिएशन कैसे होगा देखो, अब यहाँ पर कांस्टेंट है, उस टेन को तो बाहर ही लिख दीजिए आप, टी ई की पावर माइनस फाइव टी कैसे डिफरेंशिएट होगा, यूवी रूल लग जाएगा यहाँ पे, है ना। और यूवी रूल के हिसाब से डिफरेंशिएशन क्या होता था, U V one plus sorry U V dash integration U V dash plus U dash into V. So पहले यू को एज इट इज रखते हैं, टाइम सॉरी पहला वाला जो कंपोनेंट है उसको एज इट इज रखेंगे, दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करेंगे। दूसरे वाले डिफरेंशिएशन क्या होगा, ई की power minus five t into minus five plus, फिर अब दूसरे वाले को एज इट इज रखेंगे हम ई की पावर माइनस फाइव टी, पहले वाले को डिफरेंशिएट करेंगे जिसका डिफरेंशिएशन होगा कितना टी, तो ये बनेगा फाइनल आई इस फाइनल करंट, ठीक है। तो यूवी रूल डिफरेंशिएशन का मुझे करना है तो, तो एज इट इज यू को रखो, वी डिफरेंशिएट करो, फिर वी को एज इट इज रख के यू को डिफरेंशिएट कर दीजिए, ठीक है। रूल आपको ऑब्वियसली पता होगा, ठीक है, right. So final answer to the question will be I is equal to this thing. अब आप चाहें तो इसे और सिंप्लीफाई करके बता सकते हैं, ठीक है। नहीं बताना है, एज इट इज छोड़ना है तो आप इसे एज इट इज भी छोड़ दे सकते हैं, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, एक लाइन और लिख के इसे थोड़ा और सिंप्लीफाई करके दिखा देता हूँ, ठीक है, ताकि जो सिंप्लीफाई करना चाहता है वो चेक कर सकता है। So finally current in the circuit will be equal to ten यहाँ से e की पावर माइनस फाइव टी मेरे हिसाब से कॉमन लिया जा सकता है तो उसे मैं कॉमन ले लूँगा। अंदर क्या बचेगा? Minus five t plus one ठीक है? So this is the final answer to the question आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं वन माइनस फाइव टी लिख के भी छोड़ सकते हैं, ऊपर वाली लाइन पे भी छोड़ सकते हैं। दो चीज़ें पूछी गई थी हमसे, पहला चार्ज था, दूसरा करंट था, दोनों हमने निकाल दिया, ठीक है? एज इट इज परफॉर्म करना है चार्ज निकालने के लिए, एक बार डिफरेंशिएट करोगे तो फिर करंट भी निकल जाता है आपका ओके ना जैसे हमने अभी अभी ये क्वेश्चन देखा, इसका एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन अगला वाला है, ठीक है? कुछ नहीं किया है मैंने, सिर्फ़ थोड़े से नंबर्स चेंज किए हैं। यहाँ पे 300 ई की power minus two point five t है, इसके पहले पहले में क्या था? 200 ई की पावर माइनस फाइव टी था, ठीक है? बाकी सब कुछ एग्जैक्टली सेम है। ये क्वेश्चन सिर्फ़ आपके प्रैक्टिस के लिए है, ठीक है? मैं आपको ये क्वेश्चन करा के नहीं दिखाऊँगा, आपको खुद से क्वेश्चन सॉल्व करना ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ सके। एग्जैक्टली पिछले वाले क्वेश्चन की तरह पे आप इसे प्रैक्टिस करिएगा, है ना? बाकी नोट्स वगैरह का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा। आप जहाँ पे भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपको क्या अच्छा लगा इस वीडियो के बारे में, ठीक है? सेकेंडली एप्लीकेशन का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में है, कुछ ज्यादा हैवी परचेजिंग नहीं करनी है वहाँ पे जाके, सब कुछ जो भी अवेलेबल है वो two ninety nine, three ninety nine इस तरीके की कॉस्टिंग में अवेलेबल है, ठीक है। सो कुछ भी अगर आपको करना है नोट्स से नोट्स के साथ साथ शॉर्ट वीडियोस या वन शॉर्ट सॉल्यूशंस भी वहाँ पे अवेलेबल है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो के, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को आप देख लीजिएगा एंड आगे बढ़ते हैं और कुछ एक दो क्वेश्चन हैं जो मेरे हिसाब से आपको करने चाहिए, वो अभी आपको करा देता हूँ आपको। सो, ये भी अभी तक जो हमने दो तीन क्वेश्चंस देखे उन्हीं की तरह है, बस एक एक्स्ट्रा एफर्ट और लेना है यहाँ पे। क्या करना है देखो, रेजिस्टेंस गिवन है टेन ओम्स का, वोल्टेज गिवन है, सी गिवन है, RC सर्किट हो गया हमारा। Initially t is equal to zero पे there is no charge in the circuit, मतलब ये इन्फॉर्मेशन से कांस्टेंट ए भी निकल जाएगा हमारा, ठीक है। Find time t after which the circuit is, find t after which charge in the circuit is ten. तो सारा क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आखिर में जब हमें चार्ज और टाइम के बीच में रिलेशन मिलता है, ठीक है, जब हम इसको भी सॉल्व करेंगे तो पहले वाले क्वेश्चंस की तरह एज इट इज मुझे चार्ज और टाइम में रिलेशन मिलेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। रिलेशन ऐसा भी मिल सकता है या हमने जो पहले क्वेश्चंस में देखा है वैसा भी रिलेशन मिल सकता है, हाई पॉसिबिलिटी ऐसा रिलेशन मिलेगा। तो जब फाइनली ऐसा रिलेशन मिल जाएगा तो मुझे चार्ज की वैल्यू बतानी है जब टी कितना है, उतना गिवन है शायद मुझे क्वेश्चन में, राइट। So find t after which charge in the circuit is ten, मतलब चार्ज की वैल्यू टेन पुट करके मुझे टाइम बताना है, ठीक है, है ना। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। मेरा एक रिकमेंडेशन रहेगा, वीडियो पॉज करके आप इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करें, है ना। देयर इज हाई पॉसिबिलिटी कि आपको क्वेश्चन बन जाएगा। बाकी मैं थोड़ा सा स्पीड अप करूँगा अभी चीजें, ठीक है ना। क्या क्या गिवन है फटाफट से लिख लेते हैं यार। रेजिस्टेंस की वैल्यू है मेरे पास में टेन ओम्स के बराबर, ठीक है। कैपेसिटेंस की वैल्यू है जीरो पॉइंट फोर के बराबर एंड वोल्टेज की वैल्यू है कितनी, फोर्टी के बराबर, ठीक है ना। वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, कैपेसिटर के अलोंग आर आर आई होता है प्लस सॉरी रेजिस्टेंस के अलोंग आर आई होता है, कैपेसिटर के अलोंग क्यू बाई सी होता है, that is equal to V. I को हम सिंपली रिप्लेस कर सकते हैं D Q by D T से, ठीक है, है ना, plus Q by C is equal to V. थोड़ा बेटर करने के लिए हम आर को नीचे ले आएँगे, so it is gonna be D Q by D T plus one upon R C into Q is equal to V by R, ठीक है। हर बार की तरह एक नॉर्मल सी Differential Equation हमारी रेडी हो जाएगी। थोड़ा सा इसको साइड में कर लेते हैं और वैल्यू पुटअप करना शुरू करते हैं गाइस, ठीक है, है ना। So this is gonna be my D Q by D T plus one upon R की वैल्यू कितनी है, टेन, सी है zero point four, ten into zero point four is four into Q is equal to voltage कितना है चालीस का, रेजिस्टेंस टेन का है, तो फोर्टी बाई टेन कितना हो गया फोर, ठीक है। आ, इसे मैं और बेटर तरीके से लिख सकता हूँ, D Q by D T plus zero point two five into Q. देखिए मैं थोड़ा स्पीड से अब क्यों जा रहा हूँ, क्योंकि हम ऑलरेडी काफी कुछ इसमें सीख चुके हैं। देख के समझ में आ रहा है ये क्या बनेगी मेरी एक linear equation, linear in Q बनेगी, ठीक है। और इस लीनियर इन क्यू में मुझे ध्यान रखना है कि मेरा जो पी वाला पार्ट है, है ना, that is equal to zero point two five and मेरा जो क्यू वाला पार्ट है that is equal to four. Now खत्म। आगे देखिए लीनियर इन क्यू है, लीनियर इन क्यू का मुझे क्या लिखना पड़ेगा, जनरल सॉल्यूशन लिखना पड़ेगा, राइट, है ना। कैसे लिखेंगे जनरल सॉल्यूशन, सिंपल है यार, लीनियर इन क्यू है तो क्यू से शुरुआत होगी, क्यू इंटू ई की पावर इंटीग्रल dt आ रहा है p dt is equal to whole integration of q into e की पावर इंटीग्रल p dt, ठीक है। इस पूरे का dt प्लस कांस्टेंट हम a लेके चल रहे हैं, है ना। तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मुझे किसकी जरूरत है, e की पावर इंटीग्रल p dt की। चलिए निकाल देते हैं आपके लिए सेपरेटली। तो e की पावर इंटीग्रल p dt क्या होगा, e की पावर इंटीग्रल p है मेरे पास में zero point two five, zero point two five dt, तो अल्टीमेटली ये क्या बनेगा, e की पावर में zero point two five times of t, है ना। सो e की पावर इंटीग्रल p dt आ चुका है। अब जरा इसको ऊपर पुट करते हैं सॉल्यूशन में, राइट, ठीक है। सो ये क्वेश्चन थी जनरल हमारी, e की पावर zero point two five t put करना है मुझे, है ना। सो q into e की power zero point two five times of t is equal to whole integration q क्या है हमारे पास में, फोर के बराबर है, ठीक है। So this is gonna be four into e की पावर zero point two five t, है ना, ये हो गया इस पूरे का dt plus constant a, right. So q into e की पावर में zero point two five times of t is actually equal to four बाहर रखेंगे, e की पावर समथिंग का इंटीग्रेशन इज e की पावर समथिंग ओनली, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे इसके डिफरेंशिएशन से, which will be zero point two five plus some constant a. So this will be q into e की power zero point two five times of t is equal to point two five is one by four, तो ये बनेगा four four sixteen, sixteen into e की पावर में zero point two five times of t plus a, ठीक है। इस पूरी इक्वेशन को zero point two five t से अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ये बनेगा q is equal to sixteen plus a e की पावर में minus zero point two five times of t, है ना। तो अल्टीमेटली मुझे क्या मिल चुका है, रिलेशन मिल चुका है। किस किस के बीच में रिलेशन मिल चुका है, चार्ज और टाइम के बीच में रिलेशन मिल चुका है। ए को निकालना है मुझे, कैसे निकालेंगे, गिवन है यार क्वेश्चन में, क्या गिवन है, इनिशियली जब t is equal to zero पे बात हो रही है तो चार्ज की वैल्यू कितनी है, जीरो के बराबर है।
पुट कर देते हैं तो zero is equal to sixteen plus a into e की पावर जीरो इज वन ओनली, ठीक है। Therefore the value of a is equal to minus 16. उठा के रख देंगे यहाँ पे, तो अल्टीमेटली इक्वेशन बनेगी q is equal to 16, uh, plus minus 16 into e की power okay minus 0.25 times of t, है ना। थोड़ा बेटर तरीके से लिखना है तो we can take 16 common, this will be 1 minus e की power minus 0.25 times of t। तो ये फाइनली हमारा रिलेशन बन चुका है और हमें q और t में मिल चुका है, है ना। नाउ क्वेश्चन यहाँ खत्म नहीं हो रहा है, वाई? क्योंकि क्वेश्चन में उसने बोला है कि आप फाइंड तो करिए, क्या फाइंड करना है, charge in the circuit, sorry find time करना है मुझे, टी निकालना when the charge in the circuit is 10। तो Q is equal to 10 पे T की वैल्यू निकालना है मुझे, ठीक है। ये चीज मुझे क्वेश्चन में मेंशन करनी चाहिए थी, at Q is equal to 10 पे मुझे T की वैल्यू निकालनी है, कितनी होगी, ठीक है। तो देखिए Q और T में रिलेशन तो मिल चुका है, तो Q को अगर मैं 10 रख दूं तो आंसर हो जाएगा, है ना। थोड़ी जगह बनाते हैं आपके लिए, हम्म, ओके। तो Q is equal to 10 पे मुझे बताना है, चलिए पुट कर देते हैं। Q is equal to 10, 10 is equal to 16 into 1 minus e की power minus zero point two five times of t, ठीक है। चलिए 10 डिवाइडेड बाय 16 हो जाएगा कितना, is equal to 1 minus e की power minus zero point two five times of t। Solve करते हैं जरा इसको। What is this, uh, value? Hmm. So 10 divided by 16 हो गया 0.625, माइनस 1 करेंगे तो माइनस 0.375, तो ये बचेगा minus zero point three seven five is equal to minus e की power minus zero point two five times of t। Minus से माइनस को काट देते हैं यार, 0.375, दोनों से क्या लॉग ले लेते हैं, काम करते हैं। तो log of point three seven five is equal to, log लोगे तो ये वाला नीचे आ जाएगा, minus zero point two five t बचेगा, minus zero point two five t log of e, है ना। और log of e to the base e कितना होता है, 1 ही होता है, है ना। चलिए लॉग की वैल्यू लेना है, ध्यान रखिएगा लॉग यहाँ पे log to the base e मतलब एल एन वाला है, ठीक है। तो L N point three seven five, L N point three seven five minus point nine eight, तो minus zero point nine eight is actually equal to minus zero point two five times of t. Solve करके टी की वैल्यू निकाल देते हैं आपके लिए, this divided by point two five, sorry point nine eight divided by point two five is three point nine two. तो फाइनली इसको सॉल्व करके जो टी की वैल्यू आ रही है यहाँ लिख देते हैं आपके लिए, t is equal to three point nine two units आ रहा है, ठीक है। तो फाइंड टी करना था मुझे when the value of charge is equal to 10 units, ठीक है। तो 10 यूनिट्स चार्ज की वैल्यू मैंने यहाँ पे पुट अप किया इस इक्वेशन में और टी की वैल्यू सॉल्व करके निकाल ली। बस एक एक्स्ट्रा एफर्ट था ये जो मुझे करना पड़ा, बाकी सब कुछ एग्जैक्टली प्रीवियस क्वेश्चन के जैसा ही था यहाँ पे, ठीक है, है ना। कुछ नहीं करना था, बस एक एक्स्ट्रा स्टेप और करनी थी।
जस्ट फॉर प्रैक्टिस मैंने एक क्वेश्चन और दे रखा है यहाँ पे। एग्जैक्टली पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ये आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर सकते हैं। जब आप सॉल्व करना शुरू करेंगे तो एंड में आपको मिलेगा इस तरीके का रिलेशन, जो ऑलरेडी आप चार क्वेश्चन प्रैक्टिस करके पहले भी निकाल चुके हैं। जैसे ये रिलेशन मिलेगा तो एज पर द क्वेश्चन क्या है, इस बार बोला है टाइम टी फाइंड करना है when the charge in the circuit is 20, तो चार्ज की वैल्यू 620 डाल दीजिएगा, क्वेश्चन में निकाल दीजिएगा उसको, ठीक है, है ना। चलिए ना आ, सारी वेराइटीज ऑलमोस्ट कवर्ड हो गई है। इसके बाद हम जो क्वेश्चंस करने वाले हैं ये वो वाले क्वेश्चंस हैं जिसमें नंबर्स नहीं गिवन होते हैं, वेरिएबल्स ही गिवन होते हैं, ठीक है। आर को आर ही लेना है, वी को वी ही लेना है और सी को सी ही लेना है, ठीक है। तो कभी-कभी लोगों को थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है, है ना। ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 बहुत कॉमन है, पिछले बार भी एक क्वेश्चन पूछा था एग्जाम में, उसके पहले भी एक दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है। और उसके बाद एक और क्वेश्चन है आ, कुछ इस तरीके का, ये वाला क्वेश्चन है जिसमें E is equal to E sine omega T, omega लिखता है, सॉरी डब्ल्यू टी लिखता है वो, ठीक है। सो इस वाले में फॉर्मूले को लेकर थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो ये जो दो क्वेश्चंस आप अभी देखने वाले हैं, दो तीन क्वेश्चंस थोड़े से इंपॉर्टेंट टाइप के, देख लेते हैं फटाफट से, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करना शुरू करते हैं इनको, ठीक है। इंपॉर्टेंट है तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। चलो क्वेश्चन को देखते हैं। Circuit consist of resistance R ohms and a condenser of C farads, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को रिलेट क्यों कराया अब आपको समझ में आएगा, क्योंकि अब जब आप इन क्वेश्चंस को करोगे ना तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं जाने वाली है। रेजिस्टेंस है मेरे पास आर ओम्स का, कंडेंसर है मेरे पास सी फैरेड्स का, तो सी की वैल्यू भी सी के बराबर ही है और वोल्टेज की वैल्यू भी जो है वो वोल्टेज के बराबर ही है। If initially T is equal to zero there is no charge in the circuit, find the charge in the current. तो मुझे क्यू की वैल्यू भी निकालनी है और मुझे करंट की वैल्यू भी निकालनी है, ठीक है, ठीक है यार। क्यू से शुरुआत करते हैं, उसके बाद क्यू को डिफरेंशिएट करके आई निकल जाता है। चलिए RC सर्किट है तो हम बोलेंगे भाई सबसे पहले वोल्टेज ड्रॉप होगा आ, किसके अबाउट, रेजिस्टर के about R into I plus capacitor के अबाउट कितना ड्रॉप होगा, Q by C, and that is equal to total voltage V। I को हम किससे रिप्लेस करते हैं, हमेशा से हम इसे D Q by D T से रिप्लेस करते आ रहे हैं, ठीक है। Plus this is gonna be Q by C is equal to V। इस पूरी इक्वेशन को अगर हम आर से डिवाइड कर देंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, हमारी इक्वेशन थोड़ी सी अच्छी और फेमिलियर से दिख रही होगी हमें, one by R C into Q is equal to V by R, है ना। तो अल्टीमेटली हमें अपनी एक Differential Equation मिल चुकी है D Q by D T के फॉर्म में, है ना। So this differential equation is basically based on charge, right. चलिए नाउ इसके बाद हमें क्या करना चाहिए, इसके बाद हमें क्वेश्चन को फर्दर सॉल्व करना चाहिए। क्वेश्चन में जो वैल्यूज है ना पुट अप कर लेना चाहिए। नाउ लकीली क्वेश्चन में R is equal to R ही दिया हुआ है, C is equal to C दिया है और V is equal to V ही दिया हुआ है। तो वैल्यूज पुट अप करने के बाद भी मुझे जो इक्वेशन मिलेगी वो कुछ इस तरीके से रहेगी, क्या, dq by dt plus one upon RC into Q is equal to V divided by R, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को फर्दर हमें सॉल्व करना है, कैसे करेंगे, वही है जो कुछ करते आए थे वैसे का वैसे ही करना है। हम इसे कंपेयर करके बोल सकते हैं कि this is my linear differential equation, ठीक है। और ये ऐसी वैसी Linear Differential Equation नहीं है, this is a linear in Q, ठीक है।
तो लीनियर इन क्यू को सॉल्व करते समय क्या ध्यान रखना है, क्वेश्चन को देखिएगा, D Q by D T, ये क्यू है, ये वाला पोर्शन जो है वो पूरी तरह से क्या कहलाएगा, P. So P is equal to one upon R C, है ना, और ये वाला पोर्शन जो है पूरी तरह से क्या कहलाएगा, Q, which is equal to V by R, ठीक है। नाउ लीनियर इन क्यू का अगर मैं जनरल सॉल्यूशन देखना चाहूँ, ठीक है, क्या बनेगा जनरल सॉल्यूशन, चलिए यहाँ लिख के दिखाते हैं। General solution, so general solution will be Q से स्टार्ट होगा, ई की पावर इंटीग्रल पी डी टी, है ना, is equal to integration of Q into E की पावर इंटीग्रल पी डी टी, इस पूरे का dt plus some constant, constant A लेके चलेंगे। मतलब हमें इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है तो ये बनेगा जनरल सॉल्यूशन। ई की पावर पी डी टी की वैल्यू आपके लिए निकाल के रख देते हैं, ठीक है, है ना। क्या होगा, ई की power integral P D T is actually equal to E की पावर इंटीग्रल पी की वैल्यू क्या है as per the question, one upon R C, ठीक है। टेंशन मत लेना, जो कुछ लिखा है वो पुट करते जाओ। हम हमेशा से बात कर रहे हैं, हर क्वेश्चन में आर और सी की वैल्यू गिवन होती थी, आर और सी कांस्टेंट होते हैं, तो वन अपॉन आर सी भी क्या होगा, कांस्टेंट ही होगा, है ना, one upon R C. Integral D T क्या बनेगा, टी। सो ई की power integral P D T जो है अल्टीमेटली क्या वैल्यू दे देगा हमें, ई की power one by R C into T के बराबर, ठीक है। कुछ नहीं है, बेसिक स्टेप है, बहुत सिंपल सिंपल चीज है, ठीक है। चलिए नाउ जैसे ही हमें ये वैल्यू मिल जाती है, हमें क्या करना है, कुछ नहीं, उठा के अपने जनरल सॉल्यूशन में पुट कर दीजिए, मिल जाएगा आंसर आपको। चलिए पुट कर देते हैं आपके लिए values. Okay, so Q into E की पावर इंटीग्रल पी डी टी का वैल्यू क्या था, ई की power one by R C into T. So this is E की पावर में one by R C into T is basically T by R C is equal to whole integration of Q, बड़ा वाला Q V by R के बराबर है, ठीक है। So this is equal to V by R into E की पावर में ऊपर T नीचे डिवाइड बाय RC, इस पूरे का dt प्लस कांस्टेंट A, ठीक है। चलिए सॉल्व करना शुरू करते हैं। Q इंटू ई की पावर में, अगर किसी को लग रहा होगा कि ये बहुत डिफिकल्ट होने वाला है, तो बता दूं बहुत सिंपल होने वाला है। V और R हमेशा से हमने देखा कांस्टेंट होते हैं, तो V by R को तो बाहर निकाल लीजिए, तो अल्टीमेटली क्या बचता है, इंटीग्रेशन ऑफ E की power T by R C. E की पावर समथिंग का इंटीग्रेशन क्या होता है, E की पावर समथिंग होता है T by RC, और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, T by RC का डिफरेंशिएशन। तो T by RC का डिफरेंशिएशन क्या होगा, वन अपॉन आर सी के बराबर, ठीक है, प्लस कांस्टेंट A। बहुत सिंपल था, सिर्फ इसका ही इंटीग्रेशन करना था और कुछ नहीं करना था। ई की और समथिंग का समथिंग होता है, डिवाइड में क्या था, इस पूरे का डिफरेंशिएशन, ठीक है। सो आगे हम क्या लिख सकते हैं, ई की पावर में T divided by R C is equal to, ठीक है, this is V by R, ये जो वन अपॉन आर सी है पूरा न्यूमरेटर में चला जाएगा, this is gonna be R C, ठीक है, इंटू ई की पावर में ऊपर टी नीचे आर सी, ठीक है, सब कुछ हो चुका है, plus the constant A. R से आर कटेगा तो अल्टीमेटली फाइनल इक्वेशन क्या मिलेगी, Q इंटू ई की power T by R C Q into E की power T by R C is equal to V by, हाँ सॉरी, वी आर से आर कट चुका तो यहाँ पे क्या बचेगा, वी सी ई की पावर में टी बाई आर सी, ठीक है, प्लस सब constant A. So this is your final equation जो आपको मिल रही है, ठीक है। आ, बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट लग रहा होगा ये देखने में, बट फ्रैंकली अगर आप एक दो बार भी इसे लिख लोगे ना तो आपको समझ में आएगा यार कुछ भी डिफिकल्ट तो था नहीं इसमें, ठीक है। बहुत सिंपल सी चीज थी, जो कुछ था वैसे का वैसे पुट कर देना, आर और सी की जगह आर सी को ही लेके चलना है, कट कट के बन जाएगा। इसको हम फाइनल आंसर नहीं बोल सकते, ठीक है। आपको याद होगा जब हम इस मोमेंट पे पहुँच जाते हैं तो हम क्या करते हैं, पूरी इक्वेशन को हमेशा ई की power T by R C से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो अगला स्टेप वही करना है हमको, है ना। Let us divide the whole equation by T, E की power T by R C. Divide करेंगे तो क्या बनेगा, ये तो क्यू बचेगा, यहाँ पे वी सी ई की power T by R C को डिवाइड करेंगे तो यह क्या बचेगा, सिर्फ वी सी बचेगा प्लस, ठीक है। जस्ट सेकेंड, थोड़ा नीचे रखते हैं इसको। इस पूरे को जब डिवाइड करेंगे तो ये क्या बनेगा, ए डिवाइडेड बाई ई की power T by R C. और हमने डिस्कस किया हुआ था कि इसको ऐसे नहीं लिखते हम कभी भी, हम इसको कैसे लिखते हैं, एक के साथ ही ऊपर लिखते हैं, बस साइन लगा देंगे अपन minus T by R C का, ठीक है, है ना। चलिए, so Q is equal to V C plus A E की power minus T by R C, ये फाइनल इक्वेशन यहाँ पर हमें इस तरीके से मिल जाएगी। ए को एलिमिनेट करना बहुत जरूरी है, अब तक जितनी प्रैक्टिस की अगर सही से की है ना तो आपको याद होगा क्या यूज करते हैं हम, initial condition. Initially t is equal to zero पे there is no charge in the circuit, मतलब हम क्या बोल पाएँगे कि भाई साहब at t is equal to zero Q is equal to क्या है, जीरो। चलिए पुट कर देते हैं, तो zero is equal to V C plus A into E की पावर, हाँ ई की पावर जीरो बनेगा, ई की power zero is basically one only, ठीक है। So Q is equal to V C plus A into one, therefore आप बोल पाओगे कि ए की वैल्यू कितनी होगी, वी सी लेफ्ट में जाएगा तो माइनस वी सी के बराबर। उठा के अपनी इक्वेशन में पुटअप करते हैं इसको, तो Q is equal to V C plus A की वैल्यू कितनी है, minus V C into A, sorry E की power minus T divided by R C, ठीक है। थोड़ा अच्छे से अगर इसे लिखना चाहें तो Q is equal to V C यहाँ से कॉमन ले लेंगे, वन माइनस ई की power minus T by R C बनेगा ये, ठीक है। थोड़ी सी जगह कम हो रही है यहाँ पे, मैं आपके लिए बना देता हूँ, ई की power minus T by R C, ठीक है। So this will be the final answer to the question guys, okay. कुछ नहीं करना था, जो कुछ हम पहले से करते आ रहे थे वही सब चीजें करनी थी, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना था कि Q को, सॉरी R को R ही लिखना है, I को I ही लिखना है, सॉरी R को R ही लिखना है, C को C लिखना है, V को भी V ही लिखना है आपको, ठीक है, है ना। चलिए क्वेश्चन एक बार दिखा के फिर से दिखा देता हूँ। एज इट इज वैसे का वैसे ही चलाया। यहाँ पर हम आर और सी की वैल्यूज पुटअप करा करते थे, बट उनकी वैल्यू सेम सेम है तो उन्हें पुट कर दिया। P one by R C Q V by R, solve करेंगे, एक ही बार इंटीग्रल पी टी टी निकालेंगे, one by R C into T आ जाएगा। उठा के अपनी इक्वेशन में पुटअप करेंगे, जैसे जैसे होगा पढ़ते जाएँगे। वी बाई आर कांस्टेंट था बाहर निकाला, ई की power T by R C by one by R C ऊपर जाएगा, बेसिक इक्वेशन बनेगी।
बेसिक इक्वेशन जो है उसको थोड़ा सा डिवाइड करके लिखा जो हमेशा करते थे। फिर हमने यूज किया अपना ब्रह्मास्त्र t is equal to zero पे q is equal to zero, उससे हमें a मिल गया। A को डाल दिया तो नॉर्मल इक्वेशन मिल गई। Now this is the final relation, q is equal to VC into one minus e की power minus t by RC, ठीक है। इस क्वेश्चन के आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, तो प्लीज इस क्वेश्चन को ध्यान से प्रैक्टिस करिएगा, है ना। नाउ सिर्फ यही नहीं निकालना था मुझे, करंट भी निकालना था क्वेश्चन में, ठीक है। करंट निकालने के लिए क्या करेंगे, करंट निकालने के लिए फिलहाल इस वीडियो को पॉज करके आप इतना नोट कर लीजिए, मैं जगह निकाल बना के थोड़ा सा करंट निकाल के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं। ओके, तो यहाँ जगह आपकी बन चुकी है और जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर मुझे करंट निकालना तो हम क्या करते हैं, देखो करंट होता है आपका D Q by D T, मतलब जो भी आपको क्यू दिया हुआ है उसे अगर आप डिफ्रेंशिएट करते हैं तो आपको करंट निकल जाएगा। चलिए करंट के लिए दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे। So d by D T of this thing is equal to, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करना है, d by D T of V C into one minus E की power minus T by R C, ठीक है। बहुत ही बेसिक सा डिफ्रेंसिएशन होने वाला है, कुछ भी एडवांस डिफ्रेंसिएशन नहीं होने वाला है यहाँ पे, देखिएगा, ठीक है। So D Q by D T को मैं किससे रिप्लेस कर सकता हूँ, करंट आई से, ठीक है। So this is gonna be I, यहाँ लिखते हैं यार आपके लिए, I is equal to V C, मेरा कांस्टेंट है तो वी सी को एज इट इज लिख देंगे, ठीक है। अंदर कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, जीरो माइनस ई की पावर समथिंग का डिफरेंशिएशन ई की power minus T by R C ही रहेगा, और इस पूरे को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसके डिफरेंशिएशन से, करेक्ट है ना। सो वो बनेगा मेरा minus one upon R C, तो ये हो गया अपना डिफरेंशिएशन, ठीक है। So I is actually equal to अंदर का वी सी देखो, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, तो this is gonna be one upon R C into E की पावर में minus T by R C, ठीक है। uh, चाहे तो आप इस RC को बाहर लिख सकते हैं, क्योंकि जनरली बुक्स में और जो भी कुछ आप सोर्सेज से पढ़ रहे होंगे उसमें बाहर ही लिख के दिखाता है, ठीक है। So I is ultimately equal to V C E की पावर में minus T by R C, ठीक है। So this will be the value of the current guys. So जैसे मैंने कहा करंट निकालना बिल्कुल भी प्रॉब्लमेटिक नहीं होता है, ठीक है, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। क्या करना पड़ता है, सिंपली सिंपली आपको T Q by T T करना पड़ता है, मतलब जो भी क्यू आया उसको डिफरेंशिएट करना पड़ता है। जो कांस्टेंट है वो बाहर आ गए, खाली इतने वाले पार्ट का डिफरेंशिएशन होना था V C by R C. हाँ, सी से सी काट देना तो V by R is E की power minus T by R C मिल जाएगा आपको, ठीक है। चलो, सो क्वेश्चन हमारा खत्म है गाइस, ठीक है। अब अगर आप पीछे पलट के देखें, ये वाला क्वेश्चन जनरल फॉर्म में आया था, सॉल्व करके खत्म कर दिया, ठीक है। आखिरी के दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, ये दोनों क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, तो प्लीज इन दोनों क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से देखिएगा, ठीक है। आई कैन अंडरस्टैंड कि आप शायद थोड़े से थक गए होंगे अगर आप पूरा पूरा लॉन्ग वीडियो देखते आए होंगे तो, है ना। कुछ कुछ लोगों ने फॉरवर्ड करके भी देखा होगा तो बढ़िया है। ये क्वेश्चन और उसके बाद वाला क्वेश्चन दोनों थोड़ा से इंपॉर्टेंट है, देख लो, या तो इस वीडियो में कवर होगा या दूसरे वीडियो में भी कवर करके हम दिखा सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए थोड़ा रेस्ट कर लो, उसके बाद आप इस क्वेश्चन को लुकआउट करना, ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देख लेते हैं। ना जितना कुछ आपने अभी तक किया है प्रैक्टिस मेरे साथ साथ अगर किया है तो उसके बाद आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल भी टफ नहीं लगने वाला है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन को एक बार पढ़ते हैं। A circuit consist of resistance of R ohms, R है हमारे पास में, कंडेंसर है सी फैरेड्स का, connected to a constant electromotive force of E volts, मतलब वोल्टेज की वैल्यू कितनी है, ई वोल्ट। तो आर हो गया, सी हो गया, वी हो गया। जैसे मैंने पिछले वाले में भी आपको क्वेश्चन में दिखाया था कि आर, सी और वी की वैल्यूज नहीं होगी, आर, सी और वी तुरंत आप प्रॉपर आपको वेरिएबल्स के फॉर्म में लिखे रहेंगे, ठीक है, है ना। अब आगे क्या है, if Q by C is the voltage of the condenser at time t after closing the circuit, show that the voltage at time t is equal to इतना। तो ये कुछ नहीं करना है इसमें, आपके पास आर, सी और वी है ना, तो आर, सी और वी को लेके जो इक्वेशन बनती है उसको लिख लेंगे, ठीक है। मैंने काफी कुछ यहाँ सॉल्व भी करके लिखा हुआ है, है ना। क्यों करा हुआ है, क्योंकि एग्जैक्टली सेम है प्रीवियस क्वेश्चन की तरह, 90% सेम है। R is equal to R, C is equal to C, बस वी की वैल्यू कितनी है, ई के बराबर है, ठीक है। तो V is equal to E लिख देना, यहाँ E is equal to लिखा, V is equal to E रहेगा, ठीक है ना। आपकी इक्वेशन क्या बनती है, RC circuit में R I plus Q by C is equal to V, पूरे में I is equal to D Q by D T बनता है, है ना, और अल्टीमेटली आर से डिवाइड करोगे तो ई बाई आर मिल जाएगा। एज इट इज, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, सेम टू सेम वही इक्वेशन जो पिछले पाँच क्वेश्चन से देख रहे हैं वही रहेगी। अगला क्या है, सिंपल है भाई, R is equal to R, C is equal to C, वैसे का वैसे ही है, तो ये हमारी इक्वेशन रहेगी। This is my linear in Q, है ना, ऊपर डी क्यू नीचे D T, linear in Q पहचान लिया हमने, पहचान लिया तो पी की value one upon R, C Q is equal to one E by R, exactly same है पिछले वाले क्वेश्चन की तरह, राइट। जनरल सॉल्यूशन क्या बनेगा, जनरल सॉल्यूशन वही बनेगा यार, ई की power integral P D T, sorry हाँ, क्यू इंटू ई की power integral P D T is equal to this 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 this, ठीक है। सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके हम आगे लेके जाएँगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को। जो कुछ हमने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था सब वैसे का वैसे ही रहेगा, एक ही फर्क है बस कि पिछले क्वेश्चन में हर जगह पे v बाई आर आ रहा था क्योंकि वोल्टेज v के बराबर था, इस क्वेश्चन में वोल्टेज E के बराबर तो E by R, E by R, E by R by R, ठीक है। तो एक एक स्टेप लिख लिख के प्रैक्टिस कर लेना यहाँ से। यहाँ के बाद भी कोई खासा चेंज नहीं आने वाला है, ठीक है, बस इतना है कि मैं यहाँ के बाद वाली स्टेप्स आपको लिख के दिखा देता हूँ। यहाँ पहुँचने के बाद हम क्या करते थे, हम पूरी इक्वेशन को हमेशा e की power t by R C से डिवाइड करते थे। डिवाइड करेंगे तो ये यहाँ पे क्या बनेगा, सिर्फ और सिर्फ q बचेगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर सॉरी इज इक्वल टू इस पूरे में e की power t by R C से डिवीजन करेंगे तो यह बन जाएगा e इंटू सी प्लस यहाँ बचेगा a इंटू ई की पावर में minus t by R C, correct. So this will be the final equation that you will be getting. Now अब इस इक्वेशन में आपका जो a है वो कांस्टेंट है, वो अननोन है, उसको हमें सॉल्व करना है। कैसे करते थे हम a को सॉल्व? सिंपल था यार, initially t is equal to zero पे हम चार्ज की वैल्यू चेक कर लेते थे और वो हमेशा जीरो के बाद होती थी हमें, ठीक है। इधर भी देख लो, लिखा हुआ है उसने, लिखा है ना, नहीं लिखा है, क्लोजिंग द सर्किट। उसने यहाँ पे एक हिंट दिया हुआ है कि voltage of the condenser at time t after closing the circuit. तो सर्किट क्लोज करने के पहले तो चार्ज कुछ होगा नहीं वहाँ पे, मतलब इनिशियली बिफोर क्लोजिंग आप t is equal to zero पे q is equal to zero बोल सकते हैं, ठीक है, वरना अब तक तो ये स्टेप याद भी हो गई होगी आप लोगों को, राइट। तो कांस्टेंट निकालने के लिए जीरो रखना पड़ता है। This is gonna be E C plus ई की पावर जीरो कितना हो जाएगा? वन। तो यहाँ से आप बोल पाओगे यार ए की जो वैल्यू है माइनस ई सी के बराबर है। उठा के हम यहाँ पे पुट कर देंगे एग्जैक्टली सेम पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, E C minus E C into A E की power minus T by R C, ठीक है। इस पूरे में से अगर आप ई को कॉमन, ई सी को कॉमन ले लें तो E C into one minus A E की पावर में minus T by R C, ये बनेगा आपका पूरा पूरा इक्वेशन, ठीक है ना। यहाँ तक तो हमने एज इट इज जैसा था वो कर देना है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा था? क्वेश्चन बोल रहा था कि भाई मुझे शो दैट करना है। क्या शो दैट करना है कि if Q by C is the voltage, अगर Q by C voltage के बराबर है, ठीक है, है ना, then show that voltage at time t is equal to इतना। भाई इसके बाद Q by C को साथ में रहना पड़ेगा ना, तो यहाँ पे Q और C अलग अलग है, मैं C को अगर नीचे लेके जाऊँ तो ये Q by C बन जाएगा, ठीक है। जस्ट अ सेकंड, जगह बनाते हैं आपके लिए थोड़ी। ओके, सो कुछ नहीं करना है अगले स्टेप में, हमें Q और C को साथ में रखना, तो हम सीधे Q को C से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। This will be equal to E into one minus A E की पावर में minus T by R C, ठीक है। ओह सॉरी, यहाँ पे एक छोटा सा गड़बड़ कर दिया मैंने, है ना। क्या गड़बड़ किया, क्या गड़बड़ किया दिखाते हैं आपको। <laughs> जब मैं यहाँ पे A is equal to minus E C put कर रहा था तो माइनस ई सी के साथ में मुझे A नहीं लिखना चाहिए था, that was one mistake I made, ठीक है। सो जल्दी जल्दी में हो गया था वो। तो A की आगे माइनस ई सी पुट अप करेंगे, E की पावर में minus T by R C guys, ठीक है, है ना। कंफ्यूज नहीं होना है। देखो यार लेंथी लेंथी वीडियोस बनते हैं तो थोड़ी थोड़ी गलतियां कभी कभी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली आप क्या बोल सकते थे कि मैं E इंटू सी कॉमन ले लूंगा, this will be one minus E की पावर में minus T by R C, okay. चलिए, so this was the equation. इसके बाद हमने क्या किया था, इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ शिफ्ट कर लिया ताकि थोड़ी जगह बन जाए, और बस <clears throat> एक स्टेप का क्वेश्चन बचा हुआ है, कुछ नहीं करना अगले स्टेप में, C को नीचे की तरफ लेके आना है, so this will be Q by C is equal to E into one minus E की पावर में minus T divided by R C, ठीक है। चलिए, तो ये चीज प्रूव हो गई है कि Q by C which is nothing but our voltage, our voltage Q by C is equal to this. देखो किसी किसी को क्वेश्चन को समझने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही होगी, हाँ, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि एकदम से आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि क्वेश्चन में करना क्या था। तो जब भी समझ में ना आए तो एटलीस्ट RC सर्किट है तो उसको लिख के, है ना, यहाँ तक के स्टेप तो आपके एज इट इज, इनफैक्ट यहाँ तक, यहाँ तक की जो स्टेप है आपकी एज इट इज ही रहने वाली है, Q is equal to E C plus ये। इनफैक्ट इसके बाद भी आपका जो स्टेप है वो लगभग सेम होने वाला है, है ना। ये जो है फाइनल स्टेप है, यहाँ तक आपका हंड्रेड परसेंट सेम होने वाला है। अगर वोल्टेज V के बराबर गिवन है तो E इज इक्वल की जगह पे V आ जाएगा, बस और कुछ नहीं। तो यहाँ तक की स्टेप तो हंड्रेड परसेंट सेम है। इसके बाद बस क्या करना था, C से डिवाइड करके आखिरी स्टेप लिखनी थी, which is gonna be the answer. Okay, देखना है चाहते हो तो पिछले क्वेश्चन को देख लो उठा के, वही मिला था मुझे Q is equal to V C, है ना, इंटू वन माइनस E की power minus T by R C. हमें अब क्या मिला, V की जगह बस E आ गया है, बाकी सब कुछ सेम है, E C one minus E की power minus T by R C. Practice कर लीजिएगा इन वेरिएबल्स वाले क्वेश्चन को लिख के देखने की, है ना। चलिए मूव करते हैं हमारे अगले आखिरी क्वेश्चन की तरफ।
इस क्वेश्चन में एक फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो यूज होने वाला है। तो पहले तो क्वेश्चन को मैं सॉल्व कर देता हूँ फटाफट से, थोड़ा स्पीड से, ठीक है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि लगभग एंड तक का सब कुछ आपका सेम ही रहने वाला है, बस थोड़ा सा इंटीग्रेशन में शायद आपके चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है। देखेंगे क्या चेंजेस आ सकते हैं। From the Differential Equation for the circuit. अच्छा, इस क्वेश्चन के आने के चांसेस बहुत कम है, मैं पहले बता दूँ। तो अगर आप स्किप करना चाहो तो इस क्वेश्चन को कर सकते हो, लेकिन स्किप करने से पहले सुन देखो, ऐसे सिर्फ आधा काम करके वीडियो देख के चुपचाप नहीं जाना चाहिए ना, सब्सक्राइब करना चाहिए, वीडियो को लाइक करना चाहिए और कमेंट करके बताओ यार क्या अच्छा लगा, है ना। प्लस शेयर करो अपने दोस्तों के साथ में, है ना, आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प होनी चाहिए। तो अगेन एज आई सेड, जाना चाहो छोड़ के इस क्वेश्चन को छोड़ सकते हो फिलहाल के लिए, मुझे लगता नहीं है आएगा, बहुत कम चांसेस है, बट देख लो UNIVERSITY का क्या भरोसा, कब क्या कर दे, ठीक है। चलो देखते हैं। From the Differential Equation for the circuit containing resistance R and condenser C in the series, EMF is equal to E sin WT। बस इतना सा चेंज है, कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। रेजिस्टेंस मेरा आर के बराबर है, कैपेसिटेंस मेरा सी के बराबर है, और जो ईएमएफ है, है ना, मतलब मेरा वोल्टेज, वोल्टेज मेरा E sin of WT के बराबर है, ठीक है। मुझे गिवन है Q is equal to 0 at T is equal to 0, find the current, current निकालना है मुझे इस बार, ठीक है, है ना। चार्ज निकाल लेते हैं पहले, चार्ज का डिफरेंशिएट करके करंट निकाल सकते हैं, ठीक है। आ, चलो देख लेते हैं क्या करना है। वैसे मैं अगेन बोल रहा हूँ यार चांसेस कम, फिर भी स्टिल देखना चाहो तो देख सकते हो। स्टार्टिंग का मैं एटलीस्ट आधा क्वेश्चन करा देता हूँ, ठीक है। नाउ इस गिवन इन्फॉर्मेशन के हिसाब से हमें अगला क्या करना चाहिए, RC सर्किट है, है ना, तो R into I plus Q by C is equal to V voltage, ठीक है। वैल्यूज पुट अप करते हैं। आई की जगह मैं इसको रिप्लेस करूंगा किससे, my D Q by D T से, plus Q by C is equal to V, V is E sine of W T, okay. चलो आ, इस पूरे को मैं डिवाइड कर देता हूँ आर से, so D Q by D T plus one upon R C into Q is equal to E by R sine of W T, ठीक है, है ना। इक्वेशन धीरे धीरे ओपन होती जा रही है। ये फाइनल इक्वेशन बनी हुई है और इसे हम यही देख के बोल देंगे this is nothing but my Linear Differential Equation in Q, ठीक है। और इस Linear Differential Equation में हम P की वैल्यू क्या बोलेंगे, भाई P है मेरा वन अपॉन RC के बराबर और Q है मेरा E by R sine of W T के बराबर, ठीक है। तो क्या करें, जनरल सॉल्यूशन लिखते हैं इसका। जनरल सॉल्यूशन क्या बनेगा इसका, general solution is simply given by the equation Q है ना, तो Q into E की power integration of P D T is equal to whole integration of Q into E की power integration of P D T यहाँ पे वापस से एक टी टी आएगा प्लस कांस्टेंट जिसे हम ए बुलाते हैं, ठीक है। तो मुझे अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना चाहिए, ई की पावर इंटीग्रल पी डी टी की वैल्यू, ठीक है। तो अब मैं यार ज्यादा स्टेप्स लिखूँगा नहीं क्योंकि मैं यहाँ लिख सकता हूँ, है ना। सो अब मैं जानता हूँ यार ई की power one by R C D T बनेगा ये, है ना। तो ई की power one by R C D T is one by R C into T. अभी तक इतना तो सॉल्व करते आ चुके हैं ना, तो क्यों पुटअप करना बार बार। क्यू इज इक्वल टू क्या, E by R sine W T. So E by R into sine of W T, ठीक है। दिस विल बी ई की power again one by R C into T D T plus my constant A, ठीक है। थोड़ी सी स्टेप्स मैं यहाँ स्किप कर रहा हूँ, उसका एक ऑब्वियस रीजन है क्योंकि अभी तक हम बहुत बार हर एक स्टेप लेके सॉल्व कर चुके हैं। This is gonna be E by R integration of E की पावर में one by R C into T, है ना। ई वाला टर्म पहले लिख रहा हूँ, साइन वाला टर्म बाद में लिख रहा हूँ, ताकि फॉर्मूला आपको थोड़ा सा समझ में आ सके, ठीक है। अब इस स्टेप के बाद मुझे क्या करना है, इस पूरे को इंटीग्रेट करना है, और इस पूरे को हम नॉर्मली इंटीग्रेट नहीं कर सकते। यहाँ पे एक यूवी रूल लगेगा इंटीग्रेट करने के लिए, और यूवी रूल काफी लेंथी जाएगा, इसलिए एक फॉर्मूला है मैं आपको लिखवा रहा हूँ, उस फॉर्मूले को प्लीज अच्छे से नोट करिएगा और याद रखिएगा, ठीक है। Let's look at the formula. Okay, तो ये हमारा फाइनल बन रहा था फॉर्मूला, ये वाला है, ई की पावर इंटीग्रल, सॉरी हाँ, ई की पावर इंटीग्रेशन ऑफ ई की पावर एटी साइन बी टी डी टी, ठीक है। कैसे निकालते हैं इसको, ये बनेगा सिंपल ई की power A T whole divided by under root of A square plus B square, ठीक है, है ना। और यहाँ पर साइन आएगा साथ में sine of B T minus five, ठीक है। So this is B T minus five. अब ये फाइव क्या होता है, फाइव को बेसिकली आप किससे रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, फाइव थोड़ा अच्छे से बना नहीं, सो फाइव को आप कैसे रिप्लेस कर सकते हैं, tan inverse of B by A से रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। Now again I am saying आपको याद करना है आप कर लीजिए, बट मेरे हिसाब से थोड़े चांसेस कम है इस क्वेश्चन के आने के, और इनकेस अगर आता भी है तो कोशिश करिए इसे स्किप करने का, बिकॉज अगर ये क्वेश्चन आया है आपके सामने तो फॉर्मूला याद होना चाहिए, दूसरा फालतू की दिक्कत क्रिएट कर सकता है वो, ठीक है, है ना। तो थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा। चल किसी किसी कॉलेज के असाइनमेंट में दे देते हैं तो फिर मैं लिखवा दे रहा हूँ। ओके, नाउ फाइव वाले टर्म को बाद में लुकआउट करेंगे, पहले इस क्वेश्चन को यहाँ पे आगे सॉल्व करते हैं। Q इंटू ई की पावर में T by R C is equal to E by R into integration of E की पावर, हाँ, सो इस पूरे का ना ए क्या हो जाएगा मेरा, A is equal to one upon R C हो जाएगा और बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा W as per this question, ठीक है। ई की पावर ए टी है तो ई की power one by R C T, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, ई की पावर ए टी बचेगा, मतलब ई की पावर में टी बाई आर सी बचेगा ऊपर, the whole divided by one upon R C का whole square plus W square, ठीक है, इस पूरे का अंडर रूट है ना। और साइन में क्या बचेगा, sine of B T minus five, B कितना है डब्ल्यू, तो W T minus five, five को मैं एज इट इज लिखते रहा हूँ पहले अभी, ठीक है, है ना, चेंज नहीं कर रहे हैं, प्लस हमारा कांस्टेंट तो ए था ही, ठीक है। अब अगले स्टेप में क्या करें, सबसे पहले यार इस वाले पार्ट को थोड़ा सॉल्व कर लो, तो ये सॉल्व होता हुआ मुझे दिख रहा है। अभी भी कह रहा हूँ बोर हो रहा होगा, प्लीज छोड़ के निकल जाओ, चांसेस बहुत कम है इस क्वेश्चन के आने के, और आया भी तो आप जानते हो आपको स्किप करना है इसको, ठीक है। तो मैंने सोचा करा देते हैं, one plus R square C square W square divide by R C, under root बचेगा, अंडर रूट ओपन होके बाहर जाएगा तो RC हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, है ना। Sine of W T minus phi और साथ में कांस्टेंट तो है ही हमारे पास, ठीक है। चलिए फॉर्मूला अगर इनकेस लिख लिया होगा आपने तो बहुत अच्छी बात है, मैं इसे इरेज कर दे रहा हूँ क्योंकि वैसे ही इतना बड़ा फॉर्मूला, ऊपर से जगह भी कम है अपने पास, राइट, ठीक है। सो आर से आर कटेगा, यहाँ बचेगा सिर्फ ई सी, और पूरे इक्वेशन को मैं ई की power T by R C से डिवाइड भी कर दे रहा हूँ, ठीक है। सो ये बचेगा ई, है ना, साथ में सी डिवाइड हो चुका है, तो वो ये इधर सिर्फ ऊपर वाला पार्ट बचेगा which is gonna be sine of W T minus phi, ठीक है। इस पूरे के डिवीजन में one plus R square C square W square, ठीक है। एक छोटी सी गलती हुई, अंडर रूट यहाँ पे बचा रह गया था, नीचे वाले का अंडर रूट खत्म हुआ है बस, ठीक है, है ना, okay, plus some constant A, okay. जल्दी जल्दी में कुछ गड़बड़ तो नहीं की? हाँ, ये ई की power minus T by R C जुड़ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि पूरे इसको, पूरे इसको हमने टी बाई RC, ई की पावर टी बाई RC से डिवाइड किया था। तो ये खत्म, RC आर खत्म, ई सी खत्म, अंडर रूट यहाँ बचेगा, ठीक है। इसके बाद Q is equal to zero पे T is equal to zero रख के इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, A की वैल्यू निकालेंगे, पुटअप करेंगे, बहुत लंबा जाएगा, पांच नंबर का इस क्वेश्चन के आने के आने ही नहीं चाहिए, और आ भी रहा है तो आपको इसको चूज नहीं करना है क्योंकि आप जानते हैं फालतू का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन है, ठीक है। तो मैं फिलहाल इस क्वेश्चन को यहाँ खत्म कर रहा हूँ, है ना। खत्म करने से पहले आखिरी बार वापस से भाई लाइक करो वीडियो को, बहुत मेहनत से बनाया हुआ है, ठीक है। कमेंट करके बताओ क्या चीज़ अच्छी लगी, सब्सक्राइब करो चैनल को यार, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था RC, है ना। इसके बाद मूव कर जाओ नेक्स्ट एलसी वाले, एलआर वाले सर्किट्स पे, ठीक है। Okay guys.